Hello बच्चों, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल NCERT tutorial to में। और यहाँ पर इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं क्लास एट के ज्योग्राफी के चैप्टर नंबर थ्री को। चैप्टर नंबर थ्री हमारा कौन सा है? चैप्टर नंबर थ्री है mineral and power resources. तो इस चैप्टर में हमें पढ़ना है mineral के बारे में कि आखिर ये mineral होता क्या है, हम कैसे इस्तेमाल करते हैं, कौन कौन से प्रकार होते हैं, दुनिया में, इंडिया में कहाँ पाए जाते हैं ये सारे मिनरल्स। इसके अलावा हम इसके साथ ही पढ़ेंगे पावर रिसोर्सेज के बारे में, यानी जो इलेक्ट्रिसिटी होती है जिसका कि हम अपने घर में इस्तेमाल करते हैं, किस चीज़ में इस्तेमाल करते हैं, बल्ब जलाने के लिए, पंखा चलाने के लिए, टीवी कंप्यूटर सेट चलाने के लिए। तो ये इलेक्ट्रिसिटी जनरेट कैसे होती है, क्या क्या तरीके हैं, इन सारी चीज़ों के बारे में इस चैप्टर में हमें बात करना है। अब देखिए, इस चैप्टर में अगर हम शुरुआत करें तो इस चैप्टर में वही एक कहानी से इस अध्याय को, इस चैप्टर को शुरू किया गया है, जैसा कि आपके हर चैप्टर में शुरुआत की गई है। तो यहाँ एक बच्ची है जिसका नाम है किरी। अब ये जो बच्ची है ये सुकंत को विजिट कर रही है, कहां पर? उसके घर पर, जिसका सुकंत का घर कहां पे है? धनबाद में। और किरी जो है वो काफी एक तरीके से बड़े बड़े इलाके को देखकर चौंक जाती है, जो इलाके क्या हैं, पूरी तरीके से ब्लैक हैं, काले काले इलाके हैं। अब जैसा कि इस इमेज में देख रहे हैं कि जहां पर ये पूरा इलाका है, जहां पर ट्रक खड़ा हुआ है, ये कैसा है? ब्लैक इलाका है, पूरा काला इलाका है। जो सुकंत है उससे पूछती है वो बच्ची कि आखिर ये जो प्लेस है ये इतना ब्लैक और इतना डस्टी क्यों है, ये इतना काला क्यों है और यहां पर इतनी डस्ट, धूल क्यों उड़ रही है। तो वहां पर जो सुकंत है वो आंसर करता है कि देखो यहां पर पास में कोल माइंस हैं, कोल माइंस होने की वजह से यहां पर ये जो पूरा इलाका है ये काला है और डस्टी है। अब यहां पर आपको एक तरीके से सुकंत है वो दिखाता है, जैसे ये ट्रक्स हैं कि यहां पर तुम देख सकती हो कि काफी सारे ट्रक्स हैं जो कि जा रहे हैं, आ रहे हैं, क्या कर रहे हैं, कोयले को ढो रहे हैं। और यहां पर कोयला क्या है, एक तरीके का mineral है। कोयला क्या है, एक mineral है। तो mineral की शुरुआत यहां से हुई है, mineral को हम आगे समझेंगे। तो यहां पर जो किरी है वो पूछती है कि what are minerals, minerals आखिर होते क्या हैं। जो सुकंत है वो रिप्लाई करती है कि आपने क्या कभी, तुमने क्या कभी जो बेकर है जो कि बिस्किट बनाता है उसको देखा है बिस्किट बनाते हुए? तो वहां पर क्या होता है, वहां पर फ्लोर, मिल्क, शुगर और कई बार एग्स को आपस में मिक्स कर दिया जाता है। लेकिन जब हम खाते हैं उस बेक किए हुए बिस्कुट को, तो क्या हम उन सभी इंग्रेडिएंट को अलग अलग देख पाते हैं? नहीं देख पाते हैं। आपके बिस्कुट में क्या है? फ्लोर है, मिल्क है, शुगर है, एग है और भी बहुत सारी चीजें डाली हुई हैं। लेकिन जब आप बिस्किट खाते हैं तो ये सारी चीजें आपको दिखती नहीं हैं। तो वही चीज यहां पर यह समझाने की कोशिश की जा रही है।
तो यहां पर यह समझा रहा है कि जैसे बिस्किट में हम देखते हैं कि हमें बहुत सारी चीजें मिलती हैं जिनको कि हम देख नहीं सकते हैं, उसी तरीके से हमारे अर्थ में जो रॉक्स हैं उनमें बहुत सारे ऐसे मटेरियल्स हैं जिनको कि mineral कहा जाता है, जो कि हमारे अर्थ के क्रस्ट में यानी अर्थ के जो सरफेस है, मिट्टी है, पत्थर है, उनमें दबा हुआ है और उसी को हम यहाँ पर उसी उसी चीज को mineral कहते हैं। अब ये mineral होता क्या है, इसको एक्सप्लेनेशन और डिटेल हम तुरंत देखने वाले, लेकिन शॉर्ट में कि mineral हमें मिलता कहाँ से है। mineral हमें अर्थ पर से मिलता है, अर्थ के अंदर से, या तो अर्थ के सरफेस पर जो भी हो, चाहे वो पत्थर हो सकता है या फिर आपका मिट्टी हो सकता है, उसके अंदर वो हमें मिलता है। अब ये जो मिनरल्स होते हैं ये ऐसा नहीं है कि एक ही जगह पर मिलता है, ऐसी बात नहीं है। आपका जो अर्थ का क्रस्ट है, अर्थ का जो पूरा लेयर है, अर्थ के ऊपर का लेयर, उसमें कई जगहों पर ये फैले हुए हैं, कई जगहों पर मिलते हैं, कई जगहों पर नहीं मिलते हैं। तो इस तरीके से पूरे अर्थ पर ये छितरे हुए हैं, फैले हुए हैं। अब यहां पर आता है mineral का डेफिनेशन कि आखिर ये mineral होता क्या है। तो mineral एक तरीके का नेचुरली ऑकरिंग सब्सटेंस होता है जिसका एक डिफिनिट केमिकल कंपोजिशन होता है। ये mineral का डेफिनेशन है। अंग्रेजी में डेफिनेशन बोल दूं तो a naturally occurring substance that has a definite chemical composition is a mineral. समझ गए डेफिनेशन? अगर आपसे mineral का डेफिनेशन पूछे तो आप आसानी से इसको लिख सकते हैं। यानी कि mineral एक तरीके का क्या होता है, नेचुरली मिलने वाला एक सब्सटेंस है, यानी कि आप उसको कहीं भी जाकर पृथ्वी पर आसानी से नेचुरली प्राप्त कर सकते हैं। ऐसा नहीं है कि आपको वो उसको अपने घर में या फिर लैब में बनाना नहीं होगा, वो नेचुरली मिलेगा और उसका एक डिफिनिट केमिकल कंपोजिशन होगा। समझ गए? यानी उसका एक स्पेसिफिक केमिकल फॉर्मूला होगा। समझ गए? अब देखिए यहां पर आगे कहा जा रहा है minerals are not evenly distributed over space, यानी कि हमारे आसपास जो अर्थ है या फिर पूरा स्पेस है, पूरा एनवायरनमेंट है, वहां पर मिनरल्स इवनली डिस्ट्रीब्यूटेड नहीं है। यानी कि ऐसा नहीं है हर जगह एक किलो mineral रखा हुआ है, वैसी बात नहीं है। कहीं पर अगर आप गड्ढा खोदिएगा, गड्ढा करिएगा तो वहां पर आपको सौ किलो मिनरल्स मिल जाएंगे। किसी जगह पर आप बहुत बड़ा गड्ढा कर लीजिए, आपको कुछ भी नहीं मिलेगा। तो ये चीज होता है, मिनरल्स इवनली डिस्ट्रीब्यूटेड नहीं है हमारे अर्थ पर। They are concentrated in a particular area or rock formation. Some minerals are found in areas which are not easily accessible, such as the Arctic Ocean bed, Antarctica. यानी कि जो हमारे अर्थ पर कुछ खास ऐसे इलाके हैं, कुछ खास ऐसी स्थितियां हैं, कुछ खास ऐसे जगह हैं जहां पर ये हमें मिल मिलते हैं। और कुछ तो मिनरल्स हमें ऐसी जगह पर से मिलते हैं जहां से उनको प्राप्त करना बहुत ही मुश्किल हो जाता है, बहुत ही परेशानी भरा हो जाता है। यानी कि जैसे आर्कटिक ओशियन जो है उसकी उसके नीचे जो जमीन है उसके नीचे से हमें मिलता है, या फिर अंटार्कटिका से मिलता है, तो यहां से मिनरल्स को निकालना हमारे लिए काफी मुश्किल हो जाता है।
अब देखिए यहां पर आगे कहा जा रहा है minerals are formed in different types of geological environments under varying conditions. They are created by natural processes without any human interference. They can be identified on the basis of their physical properties such as color, density, hardness and chemical properties such as solubility. यहाँ पर आगे कहा जा रहा है जो minerals हैं वो अलग अलग तरीके के जियोलॉजिकल एनवायरनमेंट में बनते हैं। अलग अलग तरीके के जियोलॉजिकल एनवायरनमेंट कहने का मतलब क्या है? इसका मतलब यह है कि कहीं पर अगर आप देखिए, कहीं पर जो लावा है वो निकला, जब हमने क्लास सेवन में पढ़ा है अर्थ के इंटीरियर के बारे में, तो लावा निकला जहां से, वहां पर का माहौल एक तरीके से अलग है। कहीं पर कई सालों से पानी जमा है, या फिर जो आपका ऐसे इलाके जहां पर बहुत सूखा है, पथरीला है, यानी आपको पृथ्वी पर आप देखते हैं कि अलग अलग सिचुएशन देखने को मिलते हैं। कहीं पर क्या है, तुरंत तुरंत लावा निकला है, वहां पर क्या बना, वहां पर हमारा बना एक तरीके का mineral. उसके बाद कई जगह है वहां पर एक हजार साल पहले लावा निकला था और वो ठंडा हो चुका है, जम चुका है। तो बहुत अलग अलग कंडीशन में क्या बनते हैं, minerals बनते हैं। और minerals को एक तरीके से हम आइडेंटिफाई कर सकते हैं उनका फिजिकल प्रॉपर्टीज के आधार पर, उनका कलर कैसा है, उनकी डेंसिटी क्या है, उनका हार्डनेस कैसा है और उनके जो केमिकल प्रॉपर्टीज हैं उनके आधार पर। तो ये हो गए minerals के बारे में कुछ बेसिक इंफॉर्मेशन। अब इसके बाद देखिए, इसके आगे यहाँ पर एक जानकारी आपको दी गई है, do you know the salt in your food and graphite in your pencil are are also minerals. यानी कि आप जो सॉल्ट खाते हैं, आप जो ग्रेफाइट आपके पेंसिल में होता है, जिस पेंसिल का आप इस्तेमाल करते हैं, ये दोनों क्या हैं, ये दोनों एक तरीके के mineral हैं। समझ गए? तो अब हम आगे बढ़ते हैं। आगे यहां पर क्या है, आगे है टाइप्स ऑफ minerals. हमने समझ लिया कि mineral क्या होता है। mineral एक तरीके का नेचुरली ऑकरिंग सब्सटेंस होता है जो कि हमें अर्थ के क्रस्ट में से मिलता है, जिसका एक डेफिनेट केमिकल फॉर्मूला होता है। अब हम क्या करने वाले हैं, minerals के टाइप्स को पढ़ने वाले हैं। अब यहां पर देखिए टाइप्स ऑफ mineral में क्या बताया गया है, there are over three thousand different minerals. यानी कि अगर हम पूरी दुनिया में बात करें तो कुल मिलाकर तीन हजार से भी ज्यादा minerals पूरी दुनिया में पाए जाते हैं। समझ गए? और ये जो minerals होते हैं ये अपने कंपोजिशन कंपोजिशन के आधार पर minerals को हम दो पार्ट में या फिर दो कैटेगरीज में डिवाइड कर सकते हैं। कौन कौन सा, मेटालिक और नॉन मेटालिक। यानी कि यहां पर दो कैटेगरीज कौन कौन से हो गए, मेटालिक और दूसरा क्या हो गया, नॉन मेटालिक। इन दोनों में अंतर क्या है ये जरा सा हम समझ लेते हैं।
यहां पर है पहला मेटालिक मिनरल्स, इसके बारे में जान लेते हैं, साथ में हम नॉन मेटालिक जानेंगे, दोनों के बीच का अंतर हम जानेंगे। Metallic minerals contain metal in raw form, यानी कि जो मेटालिक मिनरल्स होते हैं ऐसे मिनरल्स होते हैं जिसमें हमें मेटल्स मिलते हैं। मेटल्स मेटल्स क्या होते हैं आप जानते हैं ना कि हमारे पास जितने भी एलिमेंट्स हैं एलिमेंट्स हैं जितने भी, उनको तीन पार्ट्स में डिवाइड करते हैं, मेटल्स, नॉन मेटल्स और मेटलॉइड्स। तो यहां पर मेटालिक Mineral कहने का मतलब यह है वैसे मिनरल्स जिनमें हमें मेटल्स मिलते हैं रॉ फॉर्म में। Metals are hard substances that conduct heat and electricity and have characteristic lustre और शाइन। मेटल्स क्या होते हैं आपको पता होगा, नहीं पता तो मैं शॉर्ट में समझा दूं। तो मेटल्स एक तरीके के ऐसे हार्ड सब्सटेंसेस होते हैं जो हीट कंडक्ट करते हैं, जो इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट करते हैं, और उनके पास लस्चर का भी फीचर होता है, शाइन भी होता है। लस्चर कहने का मतलब इनको वायर में। मेटल के कुछ एग्जाम्पल आपके हो सकते हैं, जैसे आपका आयरन हो गया, कॉपर हो गया, जिंक हो गया, ये सारे क्या है, मेटल्स के एग्जाम्पल हैं। और मेटालिक मिनरल्स के एग्जाम्पल आपको आयरन ओर, जिससे कि हमें आयरन मिलता है, बॉक्साइट जिससे एल्यूमिनियम मिलता है, मैग्नीज, ये कुछ एग्जाम्पल हैं आपके मेटालिक मिनरल्स के। समझ गए। मेटालिक मिनरल्स जो हैं उनको दो पार्ट में हम डिवाइड करते हैं। मेटालिक मिनरल्स को कौन कौन से दो पार्ट में हम डिवाइड करते हैं? यहां पर है पहला फेरस और दूसरा है क्या, नॉन फेरस। इन दोनों को भी हम समझ लेते हैं। पहले हम मेटालिक क्लियर कर लेते हैं, फिर उसके बाद हम आएंगे नॉन मेटालिक पर। तो देखिए यहां पर फेरस और नॉन फेरस क्या है इसको समझे तो ferrous minerals like iron ore, manganese and chromites contain iron. Iron contain करता है फेर, फेरस मिनरल्स, यानी कि जो आयरन है जिसको कि हम Fe के नाम से जानते हैं, जिसका कि आपका एलिमेंट का जो फॉर्मूला होता है वो Fe होता है, Fe के नाम से जानते हैं। ये ऐसे मिनरल्स होते हैं जिनमें हमें क्या मिलता है, आयरन मिलता है। यानी वैसे मिनरल्स जो आयरन कंटेन करते हैं वो हमारे हो गए फेरस मिनरल्स। समझ गए। इसके बाद नॉन फेरस मिनरल्स जो हैं ऐसे मिनरल्स होते हैं, ऐसे मेटालिक मिनरल्स होते हैं जिसमें आयरन नहीं होता है लेकिन दूसरे मेटल होते हैं, जैसे कि गोल्ड, सिल्वर, कॉपर, लेड। ये सारे क्या हैं आपको नॉन फेरस मिनरल्स हैं, यानी कि नॉन फेरस मेटालिक मिनरल्स है। ऐसे मेटालिक मिनरल्स जिसमें आयरन मौजूद नहीं होता है बल्कि दूसरे मेटल्स मौजूद होते हैं। समझ गए कि मेटालिक मिनरल्स क्या होता है। मेटालिक मिनरल्स जिसमें कि जिनमें से हमें मेटल्स मिलते हैं। मेटालिक के दो पार्ट्स, फेरस और नॉन फेरस। फेरस जिसमें कि हमें आयरन मिलेगा, नॉन फेरस आयरन के अलावा दूसरे मेटल्स मिलेंगे।
अब यहां पर देखिए नॉन मेटालिक मिनरल्स भी यही एक तरीके का क्लासिफिकेशन है, इसी से जुड़ा हुआ कि नॉन मेटालिक मिनरल्स होते हैं उनमें मेटल्स नहीं पाया जाता है, मेटल्स नहीं मिलते हैं। इसके कुछ एग्जाम्पल हैं जैसे लाइमस्टोन, माइका, जिप्सम, ये कुछ एग्जाम्पल हैं जो कि आपके नॉन मेटालिक मिनरल्स के एग्जाम्पल हैं। इसके अलावा जैसे कि कोल, पेट्रोलियम, ये सारे भी क्या हैं, नॉन मेटालिक मिनरल्स हैं। तो क्या पेट्रोल है उसमें आयरन होता है? नहीं होता है। कोयले में आयरन होता है? नहीं होता है। तो ये सारे क्या हैं, मेटल्स हैं? नहीं, मेटल्स नहीं है। तो इन, इनका जो ओर होगा वो क्या मेटालिक होगा? नहीं होगा, नॉन मेटालिक ओर होगा ये सारे। यहां पर देखिए अब आगे बताया गया है मिनरल्स को हम एक्सट्रैक्ट कैसे कर सकते हैं, मिनरल्स को हम निकाल कैसे सकते हैं। लेकिन उसको हम थोड़ा सा समराइज कर लेते हैं, टाइप्स ऑफ मिनरल्स को थोड़ा सा शॉर्ट में समराइज कर लेते हैं। हमारे अर्थ पर तीन हज़ार से भी ज्यादा मिनरल्स पाए जाते हैं। मिनरल्स को क्लासिफाई हम कर सकते हैं दो पार्ट में, मेटालिक और नॉन मेटालिक। इन दोनों में फर्क क्या है? मेटालिक हमारा उससे जो हम मिनरल्स होगा मेटालिक मिनरल्स, उसमें हमें क्या मिलेगा, मेटल्स मिलेंगे। नॉन मेटालिक में मेटल्स नहीं मिलेंगे। आपको मेटालिक को दो पार्ट्स में हम डिवाइड कर सकते हैं, फेरस और नॉन फेरस। फेरस यानी कि उस ओर में मेटालिक Mineral में क्या मिलेगा हमें, आयरन मिलेगा। नॉन फेरस में आयरन के अलावा दूसरे मेटल्स मिलेंगे, जैसे गोल्ड हो गया, एल्यूमिनियम हो गया, ये सारे हो गए। तो इस तरीके से मिनरल्स का क्लासिफिकेशन हो गया। इसके बाद यहां पर एक जानकारी दी गई है do you know करके। A rock is an aggregate of one or more minerals but without definite composition of constituent of minerals. समझ गए, रॉक क्या है? एक तरीके का एग्रीगेट है, एक तरीके का हम कह सकते हैं समूह है, संगठन है, एक या एक से ज्यादा मिनरल्स का। और यहां पर रॉक में कोई डिफिनिट कंपोजिशन नहीं होता, यानी कि कोई रॉक है उसमें आयरन ज्यादा हो सकता है, कम हो सकता है, या फिर एक तरीके कुछ भी हो सकता है उसमें। ऐसा जरूरी नहीं है कि कोई आयरन हो तो आयरन ही का रॉक पाया जाएगा, वैसा नहीं होता है। रॉक्स होते हैं उसमें कोई भी आपका मिनरल्स हो सकता है जो कि आपस में एक दूसरे से जुड़े हुए हैं या फिर एक जगह जमा है। Rocks from which minerals are mined are known as ores, यानी वैसे रॉक्स जिनमें से हम मिनरल्स निकालते हैं वो क्या हो गए, आपके ओर्स कहलाते हैं। समझ गए, रॉक तो हो गए, रॉक हो गए जहां पर आपको बहुत सारे क्या मिलेंगे, मिनरल्स मौजूद होते हैं हर एक पत्थर में, हर एक रॉक में। लेकिन कुछ खास पत्थर, कुछ खास रॉक ऐसे होते हैं जिनमें से हम क्या करते हैं, मिनरल्स निकालते हैं। इन रॉक्स को हम क्या कहते हैं, ओर्स कहते हैं। अब यहां पर कहा जा रहा है कि अभी तक करीब दो हज़ार आठ सौ से भी ज्यादा मिनरल्स को आइडेंटिफाई किया जा सकता किया जा चुका है, लेकिन अब अभी तक कि सिर्फ सौ ही ऐसे हैं जिनको कि और मिनरल्स आपको माना जाता है। समझ गए। इसके बाद अगर हम आगे बढ़ें तो आगे अब हम आते हैं किस चीज पर, Extraction of minerals, यानी कि minerals को निकालते कैसे हैं, इस चीज पर हम आते हैं। अब देखिए, अगर minerals को निकालना है तो उसके लिए कुछ ना कुछ तो हमें करना पड़ेगा। कैसे निकालेंगे इस चीज को यहां पर हमें समझना है। तो minerals को निकालने का, minerals को प्राप्त करने का तीन तरीका यहां पर आपको बताया गया है। पहला क्या है? माइनिंग। माइनिंग पहला तरीका है जिसमें क्या किया जाता है, आपका minerals निकाला जाता है। दूसरा है ड्रिलिंग। ड्रिलिंग के जरिए भी minerals को निकाला जाता है। तीसरा है quarrying. इन तीनों तरीकों से क्या किया जाता है, minerals को निकाला जाता है। अब यहां पर देखिए, माइनिंग में दो टाइप्स हो गए, कौन कौन से? ओपन कास्ट माइनिंग और सॉफ्ट माइनिंग। ये सारे क्या हैं, ये सारे को हम डिटेल में अच्छी तरीके से समझेंगे। लेकिन यहां पर माइनिंग का डेफिनेशन बताया गया है, the process of taking out minerals from rocks buried under the earth surface is called mining. यानी माइनिंग क्या है, एक तरीके का प्रोसेस है जिसमें हम क्या करते हैं, अर्थ सरफेस के अंदर जो हमारे minerals, जो रॉक्स हैं जिन जिनसे हमें minerals निकालना है, उसको निकालने का जो प्रोसेस है वो हमारा माइनिंग कहलाता है। अब देखिए यहां पर माइनिंग के दो प्रकार हो गए, ओपन कास्ट माइनिंग और सॉफ्ट माइनिंग। इन दोनों को हम समझ लेते हैं, फिर हम ड्रिलिंग और quarrying की तरफ बढ़ेंगे। अब यहां पर देखिए, कई बार क्या होता है कि हमारा जो mineral है वो अर्थ के सरफेस से थोड़ा सा नीचे है, यानी कि हमने पांच फीट गड्ढा गड्ढा किया और हमें क्या मिल गया, हमारा मिल गया mineral, और हमने क्या किया, आसानी से उसको निकाल लिया। तो ये क्या हो गया, एक तरीके का ओपन कास्ट माइनिंग हो गया। यहां पर ये जो तस्वीर आप देख रहे हैं, एक एग्जाम्पल है ओपन कास्ट माइनिंग का। आसमान खुला है बिल्कुल, क्या किया गया, गड्ढा किया गया और गड्ढा करके क्या किया गया, minerals को निकाला जा रहा है। ये आपका एग्जाम्पल है ओपन कास्ट माइनिंग का, समझ गए। इसके बाद हमारा नेक्स्ट क्या था टाइप, नेक्स्ट टाइप था हमारा कौन सा, सॉफ्ट माइनिंग। अब सॉफ्ट माइनिंग क्या होता है कि कई बार minerals जो होते हैं वो अर्थ के सरफेस से काफी नीचे होते हैं, वहां पर उतना ज्यादा गड्ढा करना पॉसिबल नहीं होता है, वहां पर जाकर उसको निकालना पॉसिबल नहीं होता है। तो क्या किया जाता है, कुछ मशीनों का इस्तेमाल किया जाता है जिनको कि शाफ्ट कहा जाता है, और कुछ प्रोसेस बोर्स बनाकर गड्ढे, जैसे आप कुएं देखते हैं या फिर बोरवेल देखते हैं ना, उसके जैसा व्यवस्था करके वहां पर minerals को निकाला जाता है। इसको क्या कहा जाता है, इसको शाफ्ट माइनिंग कहते हैं। क्या कहते हैं, शाफ्ट माइनिंग। समझ गए। शाफ्ट माइनिंग का आपको मैं एग्जांपल दे देता हूं। जैसे यहां पर ये जो तस्वीर आप देख रहे हैं, इसमें यहां पर नीचे बिल्कुल अर्थ के बिल्कुल नीचे क्या है, minerals मौजूद हैं। यहां पर इस mineral को निकाला जाना है तो क्या किया जाएगा, एक बड़ा सा बोर किया जाएगा, नीचे जाया जाएगा और वहां पर शाफ्ट के जरिए, यहां पर इसके जरिए यहां से इस तरीके से minerals को निकाला जाएगा, ऊपर निकाला जाएगा। तो ये हमारा क्या हो गया, शाफ्ट माइनिंग का प्रोसेस हो गया। इसके बाद अगर हम देखें तो इसके बाद हमारा क्या आ जाता है, इसके बाद आ जाता है हमारा ड्रिलिंग। ड्रिलिंग देखिए, यहां पर ड्रिलिंग की बात करें तो ड्रिलिंग आपका शाफ्ट माइनिंग के जैसा ही है, लेकिन डिफरेंस है एक कि ड्रिलिंग जो है ना वो आपका बोरवेल बनाकर बहुत ज़्यादा नीचे जाकर निकाला जाता है। और ड्रिलिंग की बात करें तो इसमें एग्जाम्पल जैसे जो पेट्रोलियम होते हैं या फिर जो नेचुरल गैस होते हैं, ये बहुत ज़्यादा अर्थ के नीचे पाए जाते हैं, तो वहां से इनको निकाला जाता है किस प्रोसेस के जरिए, ड्रिलिंग के जरिए। और यहाँ पर ड्रिलिंग का एग्जाम्पल आपको मैंने दे दिया कि जो पेट्रोलियम निकलता है या फिर जो आपके नेचुरल गैस निकलते हैं उसका। अब यहाँ पर ये जो तस्वीर आप देख रहे हैं, ये वाला तस्वीर, इस तस्वीर में देख सकते हैं क्या किया गया है। ऊपर यहाँ पर एक पूरा व्यवस्था बैठाया गया है जहां पर आपका जो मिनरल्स हैं उसको छाना जाएगा, प्रोसेस किया जाएगा। यहाँ पर पूरा ओशियन है आपका, इस तरीके से ओशियन के नीचे जाकर ड्रिल करके बहुत नीचे जाकर क्या किया गया है, वहां से नेचुरल गैस निकाला जा रहा है या फिर आपका जो पेट्रोलियम है उसको निकाला जा रहा है। ये एग्जाम्पल है आपका ड्रिलिंग का। अब यहां पर आगे बढ़ें तो आगे यहां पर नेक्स्ट है हमारा टाइप, वो कौन सा है जरा देख लेते हैं, वो है quarrying. Minerals that lie near the earth surface are simply dug out by the process of quarrying. Quarrying होता है कि भाई देखिए अर्थ सरफेस पर ही आपका मौजूद है या फिर थोड़ा सा थोड़ा मोड़ा नीचे है, तो क्या किया जाएगा, उसको सिंपली गड्ढा करके या फिर सिंपली उठाकर ले जाया जाएगा, तो वो क्या हो गया, क्वेरिंग हो गया। समझ गए। अब इसके बाद आते हैं डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ मिनरल्स के ऊपर, यानी पूरे अर्थ पर जो मिनरल्स हैं वो किस किस कॉन्टिनेंट में कितने पाए जाते हैं, कहां पाए जाते हैं, क्या पाए जाते हैं। लेकिन उसके पहले समराइज कर देते हैं इसके एक्सट्रैक्शन ऑफ मिनरल्स को। मिनरल्स हम तीन तरीके से निकालते हैं, माइनिंग हो गया, ड्रिलिंग हो गया, क्वेरिंग हो गया। माइनिंग दो प्रकार के, open cast mining, shaft mining. Mining होता है जब आपके अर्थ सरफेस से थोड़ा मोड़ा नीचे अगर आपका अवेलेबल है, उसको क्या किया हमने, गड्ढा किया, माइनिंग करके गड्ढा उसको उखाड़ कर ले गए। माइनिंग में भी दो तरीके हो गए, open cast mining, shaft mining. Open cast mining होता है क्या, वहां पर सिंपली आप जे सी बी की मदद से, आदमियों की मदद से क्या कर रहे हैं, उसको उखाड़ कर ले जा रहे हैं। शाफ्ट माइनिंग होता है अर्थ सरफेस से करीब पचास फीट, सौ फीट, दो सौ फीट जितना भी हो उतना नीचे से आपको क्या करना है, उसको शाफ्ट का इस्तेमाल करके आप उसको निकाल रहे हैं। एक तरीके का बोरवेल बनाकर उसके नीचे मशीन को भेजकर आपने एक तरीके से जो ईरानियन व्हील होता है, यानी जो रेहट होता है, देखा होगा ना, बिल्कुल उसी तरीके का शाफ्ट यूज किया जाता है। उससे क्या किया जा रहा है, वहां पर माइनिंग किया जा रहा है। इसके अलावा ड्रिलिंग होता है जो पेट्रोलियम वगैरह होते हैं, जिसमें कि बहुत ज़्यादा डीप बोरिंग करके वहां से पेट्रोलियम वगैरह या फिर और भी चीज़ें निकाली जाती हैं, वो आपका ड्रिलिंग हो गया। क्वेरिंग हो गया कि अर्थ सरफेस पर या फिर उसके बिल्कुल नज़दीक है, उसको सिंपली उठाकर हम ले जा रहे हैं, तो ये हमारा क्वेरिंग हो गया। इसके बाद डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ मिनरल्स की हम बात करने वाले हैं, तो उसके पहले देख लेते हैं यहाँ पर do you know में क्या लिखा गया है। You can always tell if a rock contains copper because then the rock looks blue in colour.
यहां पर कहा जा रहा है कि जो रॉक्स हैं अगर उसमें कॉपर मौजूद होगा तो आप आसानी से बता सकते हैं कि कॉपर इसमें है, इस रॉक में। कैसे? क्योंकि वो ब्लू दिखने लगेगा। ब्लू क्यों दिखेगा, जरा इसका जवाब अपना कमेंट में दीजिएगा। तो मैं मेरे को पता है लेकिन मैं नहीं बताऊंगा। आप आप लोग को देखते हैं आप लोग कितना ध्यान दे रहे हैं या फिर आप लोग कितना जानते हैं। बताइए कि कोई भी रॉक जिसमें कि आपका कॉपर मौजूद है उसका कलर ब्लू क्यों हो जाएगा, जरा कमेंट करके बताइए। इसके बाद हम क्या टॉपिक पढ़ने वाले हैं? इसके बाद हम पढ़ने वाले हैं distribution of minerals. Minerals occur in different type of types of rocks. Some are found in igneous rocks, some in metamorphic rocks and uh, while other uh, occur in sedimentary rock. यानी कि जो minerals हैं वो आपको किसी भी फॉर्म में, किसी भी जगह पर कहीं भी पाए जा सकते हैं। आपको अलग अलग रॉक्स में भी पाए जा सकते हैं, जैसे इग्नियस रॉक में भी मिल सकता है, मेटामॉर्फिक रॉक में भी मिल सकता है और आपके सेडिमेंट्री रॉक में भी मिल सकता है। इन रॉक्स के बारे में हमने क्लास सेवन में पढ़ लिया है। अब यहां पर देखिए बात करें तो जनरली जो मेटालिक मिनरल्स होते हैं ये आपके पाए जाते हैं इग्नस और मेटामॉर्फिक रॉक्स में। यानी कि जहां पर आपको इग्नस मौजूद होगा, जहां पर मेटामॉर्फिक मौजूद होगा, वहां पर ज्यादा चांसेस हैं कि आपको क्या मिल जाएगा, मेटालिक mineral मिल जाएगा। और यहां पर ये जो मेटामॉर्फिक या फिर इग्नस रॉक फॉर्मेशन होना चाहिए ये आपको जनरली लार्ज प्लेटूज के आसपास देखने को मिलते हैं। जैसे इंडिया में भी अगर आप आयरन ओर का माइन देखिएगा या फिर जो मेटालिक मिनरल्स का माइन देखिएगा, वो आपको या तो डेक्कन प्लेटू पर देखने को मिलेगा, छोटा नागपुर प्लेटू पर देखने को मिलेगा। यानी जो पठार होते हैं ना, पठार पर ये आपको आपको मेटालिक रॉक, मेटालिक मिनरल्स देखने को मिलते हैं। Iron ore in North Sweden, copper and nickel deposit in Ontario, Canada, iron, nickel, chromite and platinum in South Africa are example of minerals found in igneous and metamorphic rocks. तो ये सारे जो एग्जाम्पल दिए गए यहाँ पर आपको इग्नस और मेटामॉर्फिक रॉक्स में क्या मिलते हैं, आपको मेटालिक ओर्स मिलते हैं, मेटालिक मिनरल्स मिलते हैं। Sedimentary rocks formation of plains and young fold mountains contain non metallic minerals like limestone. यानी कि अगर आप सेडिमेंट्री रॉक्स की बात करें या फिर जो आपके यंग फोल्ड माउंटेन है, जैसे कि एग्जांपल आपका हिमालय है, उसी तरीके के जो यंग फोल्ड माउंटेन्स हैं या फिर जो प्लेन्स में आपके सेडिमेंट्री रॉक्स मौजूद हैं, यहां पर जनरली आपको नॉन मेटालिक मिनरल्स मिलते हैं। किस प्रकार के नॉन मेटालिक मिनरल्स? आपको इसका एग्जाम्पल आप जैसे कि कोल ले सकते हैं। कोल आपको जनरली कहाँ मिलता है? आपको इंडिया के जो प्लेन रीजन है वहां पर देखने को मिलेगा, या फिर और भी बहुत सारे नॉन मेटालिक मिनरल्स हैं। एग्जाम्पल के लिए आपका दिया गया है लाइम स्टोन डिपॉजिट, जो कि आपका कॉकासस रीजन में है फ्रांस के, manganese deposit Georgia region Ukraine में, और फॉस्फेट आपको अल्जीरिया में। ये आपके कुछ एग्जाम्पल हैं जो कि आपको कहां मिलते हैं, सेडिमेंट्री रॉक्स में मिलते हैं। कैसे मिनरल्स? Non metallic minerals. अब इसके बाद बताया गया है mineral fuels such as coal and petroleum are found in sedimentary strata. Sedimentary layers के बीच में क्या पाया जाता है आपका, ये जो mineral फ्यूल्स हैं ये पाए जाते हैं। कौन कौन से? कोल और पेट्रोलियम।
समझ गए? इसको समराइज करते हैं। देखिए हमारे जो हमने टाइप्स देखा था मिनरल्स का, मेटालिक और नॉन मेटालिक। मेटालिक मिनरल्स हमें क्या मिलेंगे? इग्नस और मेटामॉर्फिक रॉक्स में मिलेंगे। वहीं जो हमारे नॉन मेटालिक मिनरल्स होंगे ये हमारे हमें सेडिमेंट्री रॉक्स में मिलेंगे। समझ गए? अब इसके बाद बारी बारी से कॉन्टिनेंट्स को देख लेते हैं, किस कॉन्टिनेंट में क्या पाया जाता है, कितने अमाउंट में, या फिर कौन कौन सी चीज़ें पाई जाती हैं, ये सारी चीज़ें हम देख लेते हैं। एशिया की बात कर लेते हैं। सबसे पहले एशिया में जो चाइना और इंडिया है, इनके पास क्या है, बहुत बड़ी संख्या में आयरन ओर डिपॉजिट मौजूद है, यानी इंडिया और चाइना में काफी ज्यादा आयरन ओर पाया जाता है। और ये जो कॉन्टिनेंट है एशिया कॉन्टिनेंट, ये वर्ल्ड के टीन का, वर्ल्ड में जितना भी टीन का प्रोडक्शन होता है उसका आधा कौन करता है? एशिया करता है। आपको यहां पर आपको ये जो मैप आप देख रहे हैं इसमें आयरन, कॉपर, बॉक्साइट के आपको माइंस दिखाए गए हैं कि पूरी दुनिया में कहां पर क्या पाया जाता है। समझ गए? इसके बाद अगर हम आगे बढ़ें तो आगे क्या बताया गया है आपको, एशिया ही कंटिन्यू हो रहा है। इसके बाद एशिया के बारे में बताया गया कि देखिए जो चाइना है, मलेशिया है, इंडोनेशिया है, ये वर्ल्ड के लीडिंग टीन प्रोड्यूसर है, यानी कि इनके पास वर्ल्ड में सबसे ज्यादा टीन प्रोड्यूस होता है। और चाइना जो है वो लेड, एंटीमनी, टंगस्टन, इनका भी लीडिंग प्रोड्यूसर है, यानी सबसे ज्यादा प्रोड्यूस कौन करता है? चाइना करता है। और एशिया के पास बहुत बड़ी संख्या में manganese, bauxite, nickel, zinc, copper, इन सभी चीजों का क्या मौजूद है? डिपॉजिट मौजूद है। इसके बाद बारी आती है यूरोप की। यूरोप की बात करें तो यूरोप वर्ल्ड में सबसे ज्यादा प्रोड्यूस करता है क्या? आयरन ओर, यानी कि वर्ल्ड में सबसे ज्यादा आयरन ओर कहां प्रोडक्शन होता है? यूरोप में होता है। और यहां पर यूरोप में जो देश हैं जहां पर आयरन ओर सबसे ज्यादा मौजूद है वो कौन कौन से हैं? वो है रशिया, यूक्रेन, स्वीडन, फ्रांस। ये जो देश हैं इनके पास सबसे ज्यादा आयरन ओर का डिपॉजिट है यूरोप में। इसके बाद देखिए mineral डिपॉजिट जो हैं किस चीज के, copper, lead, zinc, manganese, nickel, ये आपको यूरोप में ईस्टर्न यूरोप रीजन में पाए जाते हैं और साथ में यूरोपियन रशिया में पाए जाते हैं। इसको थोड़ा सा समझना होगा कि इसका क्या मतलब है। इसका मतलब देखिए यूरोप की बात करें तो यूरोप ये आपका हो गया, ये आपका यूरोप है। अब यूरोप में आपको जो ईस्टर्न यूरोप है, ईस्टर्न यूरोप कहने का क्या मतलब है? ईस्टर्न यूरोप कहने का मतलब ये वाला रीजन हो गया आपका ईस्टर्न यूरोप। इसके साथ में जो आपका रशिया है, रशिया ऐसा देश है जो दुनिया का सबसे बड़ा देश है। साथ में रशिया का कुछ हिस्सा एशिया में आता है, कुछ हिस्सा यूरोप में आता है। तो जो हिस्सा यूरोप में आता है, यहां से ये वाला रीजन, यहां पर आपको पाए जाते हैं ओर्स। किस चीज के? यहां पर आपको copper, lead, zinc, manganese, nickel के ओर्स पाए जाते हैं। तो समझ गए कहां पे पाए जाते हैं?
इसके आगे अगर बढ़ें तो आगे हमारे सामने आ जाता है नॉर्थ अमेरिका। नॉर्थ अमेरिका के अब हम बात करने वाले हैं। अब यहां पर आगे कहा जा रहा है the minerals mineral deposit in North America are located in three zones, यानी नॉर्थ अमेरिका में जो मिनरल्स पाए जाते हैं वो तीन जोन में या फिर तीन इलाके में पाए जाते हैं। आपके कौन कौन से रीजन हो गए? तो पहला हो गया Canadian region north of the Great Lakes, यानी जो यहां पर ग्रेट लेक कौन से हो गए, यहां पर ये जो आप रीजन देख रहे हैं, रुके मैप में आपको दिखाता हूं, ये जो वाला जो आप देख रहे हैं रीजन, ये आपके हैं ग्रेट लेक्स। इसके नॉर्थ में यानी कि इसके ऊपर की बात की जा रही है, आपका एक रीजन हो गया। इसके बाद दूसरा रीजन कौन सा बात किया जा रहा है, एपेलेकियन रीजन की बात की जा रही है। ये कौन सा रीजन है? ये आपका यहां पर ये जो आपका इस तरफ का रीजन है ये है आपका एपेलेकियन रीजन। इसके अलावा अगला कौन सा रीजन है? अगला है mountain ranges of the west, west के माउंटेन रेंजेस, यानी कि ये जो रीजन है यहाँ पर जो आपके पहाड़ों की एक श्रेणी है, माउंटेन रेंजेस है, उसके बारे में बात की जा रही है कि यहाँ पर आपको क्या पाए जाते हैं, मिनरल्स पाए जाते हैं। तीन रीजन हो गए। अब यहाँ पर अगर हम बात करें तो जो ये नॉर्थ अमेरिका है, यहाँ पर iron ore, nickel, gold, uranium, copper, ये आपको कैनेडियन शील्ड रीजन में पाए जाते हैं। अब ये एक नया चीज क्या है, कैनेडियन शील्ड रीजन। यहां पर देखिए जो सेंटर में हमने बात किया कि ये एक तरीके का आपको कौन सा रीजन हो गया, आपको नॉर्थ ऑफ जो ग्रेट लेक्स हैं, यहां पर इस तरीके से एक पूरा रीजन है नॉर्थ में कनाडा में, उसको क्या कहते हैं, कैनेडियन शील्ड रीजन कहते हैं। जैसे इंडिया में इंडियन प्लेन्स है ना, उसी तरीके से कैनेडियन शील्ड रीजन है ये आपके। इसके अलावा जो कोल है वो कहाँ पाया जाता है, एपेलेकियन रीजन में पाया जाता है, यानी कि ये वाला रीजन में कोल पाया जाएगा। इसके बाद जो वेस्टर्न कॉर्डिलेरास जो हैं, यहाँ पर आपको copper, lead, zinc, gold, silver देखने को मिलता है, यानी इस रीजन में। समझ गए कि नॉर्थ अमेरिका में कहाँ कहाँ कौन सा मिनरल पाया जाता है। यहां पर कहा जा रहा है identify Canadian Shield, Appalachian, Western Cordilleras and Lake Superior with the help of atlas. मैंने आपको बता दिया है कि कौन सा रीजन कहां पे है, लेकिन आप चाहें तो एटलस वगैरह देखकर इसको पता कर सकते हैं। इसके बाद अगला आता है हमारे सामने कौन सा, साउथ अमेरिका। साउथ अमेरिका कहाँ है? साउथ अमेरिका आप जानते हैं कहाँ है, मैप पर देखिए, ये जो नीचे ये पूरा कॉन्टिनेंट है हमारा, ये है हमारा कौन सा, साउथ अमेरिका, ठीक है। अब साउथ अमेरिका की बात करें तो साउथ अमेरिका में जो देश है ब्राजील, वो वर्ल्ड में सबसे ज्यादा high grade iron ore produce करता है, यानी अच्छी क्वालिटी का आयरन ओर आपको ब्राजील में पाया जाता है। इसके अलावा चीरी, चिली, पेरू, ये आपके कॉपर के क्या है, लीडिंग प्रोड्यूसर हैं, सबसे ज्यादा कॉपर ये दोनों देश प्रोड्यूस करते हैं। ब्राजील और बोलीविया जो हैं वर्ल्ड के टीन के लार्जेस्ट प्रोड्यूसर हैं। कौन? ब्राजील और बोलीविया, ये काफी ज्यादा मात्रा में टीन प्रोड्यूस करते हैं। South America also has large deposit of gold, silver, zinc, chromium, manganese, bauxite, mica, platinum, asbestos, diamond, ये सारे भी आपको साउथ अमेरिका में बड़ी क्वांटिटी में, बड़े अमाउंट में पाए जाते हैं। Mineral oil is found in Venezuela, Argentina, Chile, Peru, Colombia. ये सारे जो देश हैं इनके पास mineral ऑयल पाया जाता है।
अभी आपने वेनेजुएला का नाम भी सुना होगा, न्यूज़ में भी काफ़ी फेमस था, अभी नहीं आज के कुछ महीनों पहले तक, और वहाँ की स्थिति बहुत खराब थी। लेकिन वेनेजुएला एक समय पर वर्ल्ड में सबसे ज़्यादा क्या करता था, ऑयल प्रोड्यूस करता था। इसके बाद बारी आती है किस चीज़ की, अफ्रीका की, अफ्रीका कॉन्टिनेंट की। अफ्रीका कॉन्टिनेंट कहाँ है आप सभी को पता है, दिखाने की जरूरत नहीं है। अफ्रीका जो है mineral रिसोर्सेज में काफ़ी रिच है, काफ़ी ज़्यादा मिनरल्स अफ्रीका में पाए जाते हैं। वर्ल्ड का लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है अफ्रीका किस मामले में, डायमंड के मामले में, गोल्ड के मामले में, प्लेटिनम के मामले में, यानी जो महंगे महंगे आपके मेटल्स हैं उनके मामले में। South Africa, Zimbabwe, Zaire world का जितने भी गोल्ड प्रोड्यूस होता है उसका एक बहुत बड़ा हिस्सा प्रोड्यूस करते हैं। इसके अलावा जो दूसरे मिनरल्स हैं जो कि अफ्रीका में पाए जाते हैं वो हैं आपके copper, iron ore, chromium, uranium, cobalt, bauxite. इसके अलावा अफ्रीका में आपको नाइजीरिया, लीबिया और अंगोला में ऑयल भी पाया जाता है। ऑयल कहने का मतलब पेट्रोलियम की बात हो रही है, पेट्रोल डीजल वगैरह की बात हो रही है। इसके बाद बारी आती है ऑस्ट्रेलिया की। ऑस्ट्रेलिया की बात करें तो ऑस्ट्रेलिया जो है वर्ल्ड में बॉक्साइट का लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है। किस चीज़ का? बॉक्साइट का लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है। ऑस्ट्रेलिया कहाँ है दिखाने की जरूरत नहीं है, लेकिन फिर भी मैं मैप में आपको दिखा देता हूँ कि यहाँ पर देखिए ये जो आपका कॉन्टिनेंट है ना, ये आपका ऑस्ट्रेलिया कॉन्टिनेंट है, ठीक है। इसके बाद बारी आती है ऑस्ट्रेलिया की बात करें, ऑस्ट्रेलिया में हमने बात कर लिया कि ऑस्ट्रेलिया बॉक्साइट का लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है। इसके साथ ही gold, diamond, iron ore, tin, nickel भी काफ़ी अच्छी मात्रा में ऑस्ट्रेलिया के द्वारा प्रोड्यूस किया जाता है। ऑस्ट्रेलिया में कॉपर, लेड, जिंक, मैंगनीज भी अच्छी मात्रा में मौजूद है। कालगुर्ली और कूलगार्डी एरियाज जो हैं वेस्टर्न ऑस्ट्रेलिया के, यानी ऑस्ट्रेलिया के पश्चिमी हिस्से में, यहाँ पर आपको गोल्ड का लार्जेस्ट डिपॉजिट मौजूद है। इसके बाद आगे बढ़ते हैं किसके ऊपर, अंटार्कटिका के ऊपर। अंटार्कटिका की बात करें तो अंटार्कटिका की जो जियोलॉजी है उससे ये पता चला है कि देखिए वहां पर भी काफ़ी सारे mineral डिपॉजिट मौजूद हैं और कई तो हैं जो कि हो सकता है बहुत बड़ी मात्रा में मौजूद हों। और यहाँ पर आपको ये जो डिपॉजिट्स हैं इसके mineral डिपॉजिट में आपको कोल भी है जो कि बहुत ज़्यादा पाया जाता है। ये आपको ट्रांस अंटार्कटिक माउंटेन्स में पाया जाता है, या फिर जो आयरन है वो आपको प्रिंस चार्ल्स माउंटेन्स में। ये सारे आपके माउंटेन्स के नाम्स हैं जो कि आपको अंटार्कटिका में रखे गए हैं, लेकिन ये आपको उतनी ज़्यादा जानने की ज़रूरत नहीं है। इसके बाद अगर बात करें तो iron ore, gold, silver, oil भी आपको कमर्शियल क्वांटिटीज में प्रोड्यूस है। कमर्शियल क्वांटिटीज कहने का मतलब ये होता है ऐसी क्वांटिटी जिसको कि आप वहां पर पैसे लगाकर इन्वेस्ट करके अगर निकालते हैं तो आपको प्रॉफिट होता है। यानी अगर आपने सौ रुपए का मशीन वहां लगाया, सौ रुपए का खर्चा किया, तो आपको सौ रुपए से ज्यादा वहां पर प्राप्ति हो जाएगी मिनरल्स की। समझ गए। यहां पर आगे बात की गई है, अब हम बात करने वाले हैं इंडिया के बारे में, यानी इंडिया में जो आपके मिनरल्स हैं उनका डिस्ट्रीब्यूशन बात करेंगे। सबसे पहले आयरन की बात की गई है तो इंडिया में आयरन आपको एक तरीके से हाई ग्रेड आयरन ओर मौजूद है। जो मिनरल्स हैं वो आपको कहाँ पाए जाते हैं, तो झारखंड, उड़ीसा, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, गोवा, महाराष्ट्र और कर्नाटका में आयरन ओर्स पाए जाते हैं। इसके बाद है बॉक्साइट। बॉक्साइट के जो ज़्यादा मेजर प्रोड्यूसर्स हैं इंडिया में वो हैं झारखंड, उड़ीसा, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, गुजरात, महाराष्ट्र और तमिलनाडु। इसके बाद अगर हम आगे बढ़ते हैं तो आगे है मीका। मीका की बात करें तो मीका के डिपॉजिट आपको झारखंड, बिहार, आंध्र प्रदेश और राजस्थान में देखने को मिलते हैं। और इंडिया जो है लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है और एक्सपोर्टर है किस चीज़ का, मीका का। इसके बाद है कॉपर। कॉपर आपको प्रोड्यूस होता है कहाँ पे, राजस्थान, मध्य प्रदेश, झारखंड, कर्नाटक और आंध्र प्रदेश में। मैग्नीज, मैग्नीज इंडिया में कहाँ प्रोड्यूस होता है या फिर कहाँ पाया जाता है, महाराष्ट्र में, मध्य प्रदेश में, छत्तीसगढ़ में, उड़ीसा में, कर्नाटक में और आंध्र प्रदेश में। इसके बाद है लाइमस्टोन। लाइमस्टोन कहाँ पाया जाता है, इंडिया में ज़्यादातर लाइमस्टोन प्रोड्यूस होता है कहाँ पर, बिहार, झारखंड, उड़ीसा, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, राजस्थान, गुजरात और तमिलनाडु। गोल्ड, गोल्ड कहाँ पे पाया जाता है इंडिया में, इंडिया में कोलार, कोलार माइंस हैं और जो के जी एफ आपने नाम सुना होगा, कोलार गोल्ड फील्ड्स, वो भी इसी से रिलेटेड है। कोलार जो माइंस है कर्नाटक में, वहां पर आपको काफ़ी मात्रा में गोल्ड के डिपॉजिट मौजूद हैं और ये एक तरीके से डीपेस्ट माइंस माइन मौजूद है वर्ल्ड में, वर्ल्ड का जो सबसे गहरा माइंस है उनमें से एक है। और यहाँ पर सबसे डीप होने की वजह से और भी चीज़ों की वजह से यहाँ पर इस ओर को निकालना क्या है, बहुत ही कॉस्टली हो जाता है, बहुत ही महंगा हो जाता है। इसके बाद सॉल्ट की बात करें तो सॉल्ट भी एक तरीके का mineral है। सॉल्ट आपको सीज, लेक्स, रॉक से पाए जाते हैं। इंडिया जो है एक तरीके का लार्जेस्ट प्रोड्यूसर और एक्सपोर्टर है सॉल्ट का। तो यहाँ पर हमने मिनरल्स के बारे में समझ लिया, मिनरल्स कहाँ पाया जाता है, कैसे पाया जाता है, ये सारी चीज़ें समझ ली। अब इसके बाद बारी आती है यूजेज ऑफ मिनरल्स की। मिनरल्स का हम इस्तेमाल कैसे करते हैं। मिनरल्स देखिए बहुत तरीके से यूज होता है, बहुत सारे इंडस्ट्रीज में यूज होता है। मिनरल्स जो हैं उसको जेम के लिए बहुत तरीके के यूजेस होते हैं। जैसे जेम बनाने के लिए जो मिनरल्स यूज होते हैं वो बहुत ही हार्ड होते हैं और इनको बहुत सारे ज्वेलरी में, बहुत सारी चीज़ों में, कॉइन्स बनाने में, पाइप्स बनाने में, आपके बहुत सारे मतलब हर चीज़ में मिनरल्स यूज होता है। आपको घर में जो चूल्हा जल रहा है एल पी जी की मदद से, वो क्या है, एक तरीके का mineral है। जो आप गाड़ी चला रहे हैं, पेट्रोल चला रहे हैं, mineral है। जो आपका कार में लोहा लगा है वो भी एक mineral है। जो आपके कार में और भी चीजें हैं, मिनरल्स हैं। तो आप मिनरल्स का बहुत ज्यादा बहुत तरीके से इस्तेमाल करते हैं। इसके बाद अगर हम आगे बढ़ते हैं तो आगे है कंजर्वेशन ऑफ मिनरल्स, यानी मिनरल्स को हमें बचाना चाहिए, क्यों बचाना चाहिए, कैसे बचाना चाहिए, ये चीज समझना है। तो यहां पर एक चीज हमें तो पता ही होगी कि मिनरल्स जो है वो एक तरीके के नॉन रिन्यूएबल रिसोर्सेज हैं। नॉन रिन्यूएबल रिसोर्सेज कहने का मतलब कि अगर हमने उसको एक बार इस्तेमाल कर लिया तो उसको हम दोबारा से बना नहीं सकते हैं। एक बार इस्तेमाल किया, कहानी खत्म। और यहां पर जो नॉन रिन्यूएबल रिसोर्सेज होते हैं इनको बनने में क्योंकि हजारों साल लगते हैं, इसलिए एक बार वो खत्म हो गया तो क्या हो गया, एक तरीके से खत्म हो गया। एक लाख साल बाद अगर हम मान लीजिए आज अगर कोल को कंप्लीटली खत्म कर देते हैं तो हो सकता है कि एक लाख साल के बाद फिर इतना कोल बन पाए कि हम उसको इस्तेमाल करने पाए। तो ये एक तरीके से बहुत बड़ा समय है, इसलिए हम क्या समझते हैं कि ये नॉन रिन्यूएबल है। समझ गए। अब यहां पर जो रेट ऑफ फॉर्मेशन होता है वो बहुत ही स्लो होता है, जिस रेट से हम क्या कर रहे हैं, कंज्यूम कर रहे हैं। ये एक तरीके से वही बात हो गई। तो इसलिए क्या हो जरूरी है, जब हमारे लिए जरूरी है कि हम वेस्टेज कम से कम करें, जितना जरूरी है उतना यूज करें, जितना सही है उतना यूज करें। आपको बेकार में हम इन चीज़ों का, इन मिनरल्स का इस्तेमाल ना करें ताकि इसको कंजर्व किया जा सके। अब इसके बाद अगला टॉपिक हमारा इस चैप्टर का वो है पावर रिसोर्सेज। पावर रिसोर्सेज में जिन जनरली सिंपली आपको इलेक्ट्रिसिटी के बारे में पढ़ना है। अब यहाँ पर एक बच्चा है सनी, उसकी माँ जो है अपनी दिन की शुरुआत करती है, गीजर चलाती है, आयरन करती है, बहुत सारे काम करती है जो कि आप भी अपने घर में करते हैं या फिर आपके माँ बाप जो हैं इलेक्ट्रिसिटी का इस्तेमाल करके आपके लिए बहुत सारे काम करते हैं। तो इस तरीके से जो पूरा पावर है वो हमारे लिए क्या होता है, बहुत ही ज़रूरी हो जाता है। और ये चीज़ उसकी माँ को भी समझ में आता है और वो सोचती है कि हम लोग कितना डिपेंडेंट हो चुके हैं। ये सारी बातें कहानी है, उसके बारे में जानने की कोई ज़रूरत नहीं है। आगे बढ़ते हैं। आगे क्या है, यहाँ पर एनर्जी या फिर पावर की बात की जा रही है। हम सभी के जीवन में पावर या फिर एनर्जी बहुत तरी, एक तरीके से इंपॉर्टेंट रोल अदा करता है। हम सभी को पावर जरूरी होती है अपने घर के लिए भी, इंडस्ट्री के लिए भी, यानी फैक्ट्री वगैरह जो चलते हैं, एग्रीकल्चर में भी हमें जरूरी है, ट्रांसपोर्ट में भी जरूरी है, कम्युनिकेशन में जरूरी है, डिफेंस, हर जगह पे आपको इलेक्ट्रिसिटी की जरूरत है। और पावर रिसोर्सेज की बात करें, यानी कि जहां से हमें पावर मिलता है, यानी कि हम क्या कर रहे हैं, इलेक्ट्रिसिटी का इस्तेमाल कर रहे हैं। हम यहां पर बात करेंगे कि इलेक्ट्रिसिटी को बनाया कैसे जाता है। अब बनाया कैसे जाता है, तो जिस तरीके से बनाया जाता है उसके बारे में हमें यहां पर पढ़ना है कि कौन कौन सा तरीका है हम इलेक्ट्रिसिटी बनाते हैं, उसको किस कैटेगरी में बांटते हैं, उन सभी को बारी बारी से हम समझेंगे। अब यहां पर देखिए पावर रिसोर्सेज जो हैं, यानी जिस तरीके से हम इलेक्ट्रिसिटी प्राप्त करते हैं या फिर बनाते हैं, उसको हम दो पार्ट्स में डिवाइड कर सकते हैं। कौन कौन सा, पहला कन्वेंशनल और दूसरा नॉन कन्वेंशनल रिसोर्सेज। ये क्या होते हैं, कैसे होते हैं, इनको हम समझ लेते हैं। कन्वेंशनल रिसोर्सेज या फिर कन्वेंशनल सोर्सेज की बात करें तो यहां पर conventional sources of energy are those which have which have been in common use for a long time, यानी जिनको हम हजारों सालों से, यानी कि शुरुआत से हम उनको जान रहे हैं या फिर इस्तेमाल कर रहे हैं। एग्जाम्पल के रूप में आपका फायरवुड, यानी जो आप लकड़ी जलाकर आग लगाते हैं, वो क्या है, एक तरीके का कन्वेंशनल सोर्स ऑफ एनर्जी है। इसके अलावा फोसल फ्यूल, यानी जो आपका हो गया क्या, कोल हो गया, पेट्रोलियम हो गया, ये सारे फोसल फ्यूल हो गए, इनको हम सौ साल, दो सौ साल, तीन सौ साल से जान रहे हैं, इस्तेमाल कर रहे हैं। ये आपके मेन कन्वेंशनल एनर्जी सोर्सेज है। समझ गए। अब यहां पर आपको एक चार्ट दिया गया है, इस चार्ट को हम एक तरीके से जब समरी करेंगे तब हम पढ़ेंगे, लेकिन हम थोड़ा सा डिटेल में पढ़ लेते हैं, उसके बाद हम समरी करेंगे। फायरवुड की बात की जा रही है, इसको जनरली यूज कहाँ किया जाता है, कुकिंग और हीटिंग में यूज किया जाता है। ये तो आपको पता है कि ठंडी लगती है तो आग लगा लो, आपका हाथ सेक लो, आपका ठंडी खत्म हो जाएगी। खाना पकाना है, अगर आप जंगल में हैं या फिर ऐसे जगह पर हैं जहां पर आपके पास इलेक्ट्रिसिटी मौजूद नहीं है या फिर आपके पास गैस चूल्हा नहीं है, तो आप क्या करेंगे, फायरवुड का इस्तेमाल करेंगे। और इस तरीके से हम क्या करते हैं, एनर्जी का अपना यूज या फिर ज़रूरत पूरा करते हैं। और अभी भी गाँवों में अगर हम बात करें तो फायरवुड का काफ़ी ज़्यादा इस्तेमाल होता है। इसके बाद आती है बारी फोसल फ्यूल की। फोसल फ्यूल के बारे में बात करते हैं। फोसल फ्यूल पहले होते क्या हैं या फिर ये बनते कैसे हैं, तो देखिए आज के करीब दस लाख साल पहले, दो लाख साल पहले, बीस लाख साल पहले, यानी बहुत साल पहले क्या हुआ था, जो प्लांट्स थे, जो एनिमल्स थे, वो क्या हो गए, जमीन के अंदर दब गए। कैसे दब गए भाई? वो मर गए, वहीं पर सड़ गए, उनके ऊपर मिट्टी बैठ गई और वो वहीं दब गए। धीरे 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 काफी वो नीचे चले गए। और वो जब उस तरीके से दब गए, उस तरीके से वो एक तरीके का लेयर वो बन गए, तो हजारों लाखों साल तक उसी तरीके से दबे रहने के कारण, उसी तरीके से एक तरीके से सड़ने के कारण वो क्या हो गए, एक तरीके से कन्वर्ट हो गए फोसल फ्यूल में, क्योंकि उनके ऊपर हजारों लाखों साल तक काफी ज्यादा हीट उन पर लगा था, काफी ज्यादा प्रेशर लगा था, तो वो क्या बन गए, फोसल फ्यूल बन गए। फोसल फ्यूल जैसे कि कोल, पेट्रोलियम, नेचुरल गैस जो हैं वो हमारे कन्वेंशनल एनर्जी के मेन सोर्सेज हैं। यानी कन्वेंशनल एनर्जी जब हम देखते हैं तो उसमें मेन क्या हमें दिखता है, कोल दिखता है, पेट्रोलियम दिखता है या फिर नेचुरल गैस दिखता है, ये दिखते हैं। इसके अलावा इन मिनरल्स का जो रिजर्व है वो भी काफ़ी लिमिटेड है, यानी कि अगर हम सही तरीके से इस्तेमाल ना करें तो अगले साठ से सत्तर सालों में वर्ल्ड का सारा कोल खत्म हो जाएगा, सारा पेट्रोलियम खत्म हो जाएगा। समझ गए? और जिस हिसाब से हमारा वर्ल्ड का पॉपुलेशन ग्रो कर रहा है या फिर जिस हिसाब से हम इस्तेमाल कर रहे हैं इन कन्वेंशनल सोर्सेज का, तो ये बहुत ही जल्दी खत्म होने वाले हैं। जैसा मैंने कहा पचास से साठ साल में ये खत्म होने वाले हैं। अब इसके बाद बारी आती है कोल की। कोल की बात करें तो ये एक तरीके से सबसे ज्यादा पाया जाने वाला फोसल फ्यूल है हमारा। सबसे ज्यादा क्या पाया जाता है, कोल पाया जाता है। इसको हम डोमेस्टिक फ्यूल में भी इस्तेमाल करते हैं, यानी घर में चूल्हा जलाने के लिए भी, इंडस्ट्री में भी इस्तेमाल करते हैं, जैसे आयरन के इंडस्ट्री में, स्टील इंडस्ट्री में, स्टीम इंजन में, यानी पहले रेल चलाने के लिए कोल का इस्तेमाल होता था। इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करने के लिए भी हम इस्तेमाल करते हैं, यानी जो थर्मल पावर होता है, थर्मल पावर प्लांट होते हैं, यहाँ पर दिया गया है, कोयले को जलाकर हम जनरेटर चलाते हैं, उससे इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करते हैं, तो यहाँ पर कोल का इस्तेमाल होता है। और कोल जो है जिसको कि आज हम इस्तेमाल कर रहे हैं वो आज के मिलियन साल पहले बना था, यानी कि आज अगर हम सारा कोल खत्म कर दें तो अगले पांच साल पांच लाख सालों तक हमें कोयला देखने को नहीं मिलेगा। समझ गए? इसके बाद यहां पर आगे एक चीज बताया गया है, ब्यूरिड सनशाइन। ये क्या होता है? यहां पर कहा जा रहा है कि आज के मिलियन साल पहले या फिर दस बीस लाख साल पहले क्या हुआ था कि बहुत सारे फर्न्स या फिर जो स्वाम्स थे वो क्या हो गए, आपके अर्थ के सरफेस के अंदर दब गए और उसी को यहां पर वही धीरे धीरे क्या हो गया, कन्वर्ट हो गया कोल में। इसी वजह से कोल को क्या कहा जाता है, ब्यूरिड सनशाइन कहा जाता है। वर्ल्ड में बात करें तो कोल के जो लार्जेस्ट या फिर लीडिंग प्रोड्यूसर हैं वो हैं आपके China, U S A, Germany, Russia, South Africa और फ्रांस। अगर इंडिया में बात करें तो इंडिया में आपको कोल रानीगंज, झरिया, धनबाद और बोकारो में मिलता है, जो कि झारखंड में मौजूद है। इसके बाद अगर हम आगे बढ़ें तो आगे हमारे सामने आ जाता है पेट्रोलियम। पेट्रोलियम भी एक तरीके का क्या है, फॉसिल फ्यूल है, यानी एक तरीके का आपका कन्वेंशनल सोर्स ऑफ एनर्जी है। जो पेट्रोल हम इस्तेमाल करते हैं, जिसकी वजह से आपका कार चलता है या फिर जिसकी वजह से आपकी बाइक चलती है, उस वो पेट्रोल क्या है, एक तरीके का पेट्रोलियम प्रोडक्ट है। और इसकी बात करें तो जो पेट्रोल होता है, डीजल होता है, केरोसिन होता है, ये सारे हमें काफी पतले पानी जैसे दिखते हैं, लेकिन ये इतने पतले होते नहीं हैं। शुरुआत में जो हमें अर्थ के सरफेस के अंदर से प्राप्त होता है, जो प्रोडक्ट प्राप्त होता है, वो कहलाता है पेट्रोलियम, जो कि काफी गाढ़ा होता है। कितना गाढ़ा? आपने अगर पेट्रोल जो आपका मोबिल होता है, मोबिल, या फिर आपने आ, क्या देखा होगा, मोबिल आप समझ सकते हैं, जो कि आप अपने बाइक्स में डालते हैं, कार में डालते हैं। आप अपने गार्जियन से पूछिएगा मोबिल क्या होता है। एग्जाम्पल के तौर पर यहां पर आपको दिखाया गया कि क्रूड ऑयल, उसको क्रूड ऑयल कहते हैं। पेट्रोलियम को क्या कहते हैं, क्रूड ऑयल कहते हैं, जो कि हमें रॉ मटेरियल के रूप में प्राप्त होता है अर्थ के क्रस्ट के नीचे से। अब यहां पर यह जो प्राप्त होता है, इसको काफी प्रोसेस करके, काफी रिफाइन करके अलग अलग रूप में हम छानते हैं, या क्या करते हैं, रिफाइन करते हैं। यानी कि हमें पेट्रोलियम प्राप्त हुआ, उसको रिफाइन करके हमने क्या बनाया, पेट्रोल बनाया। उसको रिफाइन करके हमने क्या बनाया, डीजल बनाया। उसको रिफाइन करके मोबिल बनाया और भी चीजें बनाई। यानी कि हम क्या करते हैं, एक चीज हमें पेट्रोलियम प्राप्त होता है, उसको रिफाइन करके हम अलग अलग चीजें बनाते हैं, पेट्रोल, डीजल सभी चीजें बनाते हैं। और ये पाया कहां जाता है, ये पाया जाता है रॉक्स के डिफरेंट लेयर्स के बीच में, और इनको ड्रिल करके निकाला जाता है। यानी जो ड्रिलिंग मेथड हमने देखा था उसके जरिए निकाला जाता है। और ये आपको ऑफशोर भी हो सकते हैं, कोस्टल एरियाज में भी हो सकते हैं। ऑफशोर क्या होता है, यानी कि आपका जो समुद्र रीजन में हो गया वहां पर बात की जा रही है, समुद्र के नीचे जो हम निकालते हैं ड्रिल करके उसकी बात की जा रही है। और इसको निकालने के बाद हम क्या करते हैं, इनको भेज देते हैं एक फैक्ट्री में, बहुत बड़े बड़े फैक्ट्री होते हैं जिसको कि कहा जाता है रिफाइनरी। और ये रिफाइनरी क्या काम करता है, ये एक तरीके से इन क्रूड ऑयल को रिफाइन करता है और उससे अलग अलग प्रोडक्ट बनाता है। जैसा मैंने कहा, डीजल बनाता है, पेट्रोल बनाता है, केरोसिन बनाता है, वैक्स बनाता है, प्लास्टिक बनाता है, लुब्रिकेंट बनाता है। इस वजह से जो पेट्रोलियम है और डेरिवेटिव है उनको क्या कहा जाता है, ब्लैक गोल्ड कहा जाता है। क्योंकि आज अगर अपने आसपास देखिए तो सारी चीजें आपके किस चीज पर चल रही है, इन्हीं फॉसिल फ्यूल पर चल रही है। आपके कार हो गए, आपकी बाइक हो गई, ये सारे किस चीज पर चल रहे हैं, इसी ब्लैक गोल्ड यानी कि पेट्रोलियम पर चल रहे हैं। और जो चीफ पेट्रोलियम प्रोड्यूसिंग कंट्रीज है, यानी सबसे ज़्यादा जहां पे प्रोड्यूस प्रोडक्शन होता है पेट्रोलियम का, वो है कौन से? Iran, Iraq, Saudi Arabia, Qatar, ये हैं। इसके अलावा यू एस ए, रशिया, वेनेजुएला, अल्जीरिया में भी काफ़ी ज़्यादा प्रोडक्शन होता है पेट्रोलियम प्रोडक्ट का। इंडिया में बात करें तो इंडिया में जो डिगबोई है जो कि आसाम में है और साथ में बम्बे हाई जो कि मुंबई के पास है, यहाँ पर साथ में आपका जो कृष्णा और गोदावरी नदी जो है उनके डेल्टा जो है, यहाँ पर आपको पेट्रोलियम प्राप्त होते हैं, पेट्रोलियम मिलता है। इसके बाद बात करते हैं नेचुरल गैस की। नेचुरल गैस जो है वो पेट्रोलियम डिपॉजिट के साथ ही पाया जाता है, यानी जहां पर पेट्रोलियम होगा उसी के आसपास आपको नेचुरल गैस भी प्राप्त होता है। इसको एक तरीके से निकालने का प्रोसेस ये होता है कि जब आप एक तरीके से गड्ढा कीजिएगा तो पेट्रोलियम का लेयर होता है, उसके ऊपर आपको गैस के फॉर्म में ये एक तरीके से मौजूद होता है। तो जब हम पेट्रोलियम निकालने जाते हैं तो वहां पर हमें नेचुरल गैस भी प्राप्त होता है, या फिर नेचुरल गैस कई जगहों पर स्पेशली नेचुरल गैस को ही निकाला जाता है कई जगहों पर। तो यहां पर बात करें तो आप नेचुरल गैस को डोमेस्टिक या फिर इंडस्ट्रियल फ्यूल के रूप में इस्तेमाल कर सकते हैं। रशिया, नॉर्वे, यू के, नीदरलैंड जो है नेचुरल गैस के बहुत बड़े प्रोड्यूसर हैं, मेजर प्रोड्यूसर हैं। इंडिया में जैसलमेर, कृष्णा, गोदावरी डेल्टा, त्रिपुरा कुछ ऐसे इलाके हैं। इसके अलावा मुंबई में ऑफशोर रीजन जहां पर नेचुरल गैस हमें प्राप्त होता है, निकलता है। और वर्ल्ड में कुछ ही ऐसे देश हैं जिनके पास इतनी मात्रा में नेचुरल गैस मौजूद है कि वो अपने देश की सारी ज़रूरतें को पूरी कर सके खुद से प्रोडक्शन करके। नहीं तो ज़्यादातर जो दे, देश होते हैं वो क्या करते हैं, नेचुरल गैस को खरीदते हैं दूसरे देशों से। किन किन देशों से? इन्हीं देशों से, रशिया, नॉर्वे, यू के, नीदरलैंड और भी जो जहां सर जहां पर प्रोडक्शन होता है नेचुरल गैस का। समझ गए। और जिस हिसाब से हम इस्तेमाल कर रहे हैं फॉसिल फ्यूल का, जिस हिसाब से नेचुरल गैस का इस्तेमाल कर रहे हैं, इसकी वजह से क्या हो रहा है कि इनका डिप्लीशन, इनका खात्मा बहुत ही स्पीड से हो रहा है और जल्द ही क्या होने वाले हैं, ये खत्म होने वाले हैं। इस वजह से हमें ध्यान में रखना होगा कि इनका हम कस्त कम से कम इस्तेमाल करें और सही तरीके से इस्तेमाल करें। इसके साथ में प्रॉब्लम एक और है, वो प्रॉब्लम है किस चीज़ का, पॉल्यूशन का, कि जब हम फॉसिल फ्यूल्स का इस्तेमाल करते हैं ये पॉल्यूशन बहुत ज़्यादा करते हैं। तो इसलिए हमें कम से कम फॉसिल फ्यूल इस्तेमाल करना होगा ताकि हम क्या करें, पॉल्यूशन को कम से कम कर सकें, जिसकी वजह से हमारा जो पृथ्वी है उस पर ग्लोबल वार्मिंग ना हो और भी तरीके की परेशानी ना हो। इसके बाद आगे आगे आता है हमारा क्या, आगे आता है hydel power. Hydel power simply कहें तो आपका जब वाटर से हम इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करते हैं, वाटर को नदियों के जरिए या फिर डैम बनाकर जो इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करते हैं उसको क्या कहते हैं, हाइडल पावर कहते हैं। अब यहां पर कहा जा रहा है कि जो रेन वाटर है उसको या फिर जो रिवर वाटर है, जो नदियों में बहकर पानी आता है, उनको डैम में स्टोर किया जाता है और उसको हाइट से गिराकर स्पीड प्रेशर से फ्लो कराकर क्या किया जाता है, इलेक्ट्रिसिटी जनरेट किया जाता है। जब पाइप के जरिए इन वाटर्स को फ्लो कराया जाता है और उसे टरबाइन घुमाया जाता है, जनरेटर घुमाया जाता है, उससे क्या होता है, इलेक्ट्रिसिटी जनरेट होता है। समझ गए।
और जो यहाँ पर यही चीज़ बताया गया है। और इसके बाद ये इलेक्ट्रिसिटी आप इरिगेशन में यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद जो पानी आपका निकल गया उस पानी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और इस प्रोसेस के जरिए जो इलेक्ट्रिसिटी जनरेट होती है वो हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी है। आपको यहाँ पर इमेज में देखिए, इमेज में क्या हो रहा है, यहाँ पर डैम है, ये ये क्या है, एक डैम है। अब इस डैम में देखिएगा क्या है, यहाँ पर पानी स्टोर किया गया, यहाँ पर एक पतला सा पाइप लाया गया, एक मिनट, यहाँ पर ये पतला सा पाइप लाया गया, इस पाइप के जरिए क्या किया गया, यहाँ पर आपको यहाँ पर इस पाइप के जरिए लाया गया क्या, पानी। और यहाँ पर ये जो टरबाइन है, इस टरबाइन को घुमाकर इलेक्ट्रिसिटी जनरेट किया गया और पानी को आगे छोड़ दिया गया। तो इस तरीके से क्या होता है, इलेक्ट्रिसिटी जनरेट होता है और उससे हम क्या करते हैं, इलेक्ट्रिसिटी यूज करते हैं। अगर वर्ल्ड में बात करें तो वर्ल्ड में अगर बात करें तो सबसे ज्यादा इलेक्ट्रिसिटी जनरेट होती है इस तरीके से आपको पराग्वे में, नॉर्वे में, ब्राजील में और इसके साथ ही जो हमारा चाइना है, चाइना में भी बहुत ज्यादा इलेक्ट्रिसिटी यहाँ पर जनरेट की जाती है। और जो कुछ इंपॉर्टेंट हाइडल पावर स्टेशन है इंडिया में वो है भाखड़ा नंगल डैम, गांधी सागर, नागार्जुन सागर और दामोदर वैली प्रोजेक्ट। यहाँ पर एक एग्जाम्पल है आपका जम्मू कश्मीर में सलाल हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट है। यहाँ पर क्या किया गया है, डैम बनाया गया है, वाटर को स्टोर करके रखा गया है और उसको गिराकर क्या किया जाता है, इलेक्ट्रिसिटी जनरेट किया जाता है। ये आपको कुछ हो गया कन्वेंशनल सोर्सेज, यानी कि इनको हम सौ साल दो सौ साल से इस्तेमाल कर रहे हैं। लेकिन आगे अब हम बात करने वाले हैं non conventional sources of energy, यानी कि आपके जो non conventional sources of energy होते हैं, इनका सिंपली मतलब ये होता है कि ये हमेशा से नहीं है, हम इनको पिछले पाँच, दस, बीस, तीस सालों से जान रहे हैं या फिर इस्तेमाल कर रहे हैं। एक बार मैं शॉर्ट में क्या करता हूं, आपको रिवाइज करा देता हूं जो कन्वेंशनल सोर्सेज हैं उसको इस चार्ट की वजह से। कन्वेंशनल सोर्सेज की बात करें तो यहां पर सबसे पहला आपका आ गया कौन सा, सबसे पहला फायरवुड आ गया। फायरवुड का एडवांटेज और डिसएडवांटेज यहां पर देख सकते हैं। यहां पर इजी एक्सेस, आसानी से मिल जाता है, एनर्जी हमें प्रोवाइड करता है, बहुत सारे लोगों को एनर्जी प्रोवाइड करता है। यहां पर बात करें तो यहां पर है कि इसका डिसएडवांटेज यह है कि यह बहुत पॉल्यूट करता है, ग्रीन हाउस इफेक्ट करता है, डिफॉरेस्टेशन इसकी वजह से होता है और यहाँ पर इसको लाने में, जमा करने में बहुत टाइम लगता है। इसके बाद कोल की बात करें तो कोल हमें बहुत ज़्यादा मात्रा में अवेलेबल है, एडवांटेज है इसका, और यहाँ पर आसानी से हम इससे इलेक्ट्रिसिटी जनरेट कर सकते हैं। डिसएडवांटेज क्या है, बहुत ज़्यादा पॉल्यूशन करता है और साथ में इसको ट्रांसपोर्ट करने में यह बहुत ही हैवी होता है। इसके बाद आपका ऑयल की बात करें तो ऑयल का एडवांटेज क्या है, इसको आसानी से ट्रांसपोर्ट किया जा सकता है और पेट्रोकेमिकल इंडस्ट्री में इसका काफ़ी ज़्यादा इस्तेमाल होता है। इसका डिसएडवांटेज क्या है, ऑक्सीजन ये डिप्लीट करता है क्योंकि इसकी वजह से ये एक तरीके से कंबशन करता है, इसकी वजह से पॉल्यूशन ये करता है जिसकी वजह से एसिड रेन भी होते हैं। और नए फ्यूल यानी अगर कहीं पर हमारा ऑयल है या फिर नेचुरल गैस है वो अगर मिल रहा है वो ख़त्म हो जाए तो नई जगहों पर खोजना इसको काफ़ी मुश्किल है। नेचुरल गैस में भी यही बात है कि इसको ट्रांसपोर्ट करना आसान है, कोल के कंपैरिजन में ये क्लीन होता है, ऑयल के कंपैरिजन में ये सस्ता होता है। तो यहाँ पर ये आपके हो गए एक तरीके से क्या कन्वेंशनल सोर्सेज में आपका एक और बच गया है hydel power. Hydel power का एडवांटेज होते हैं क्या, ये नॉन पॉल्यूटिंग होता है, इरिगेशन और फिशरीज को प्रमोट करता है और सस्ता होता है। और यहाँ पर प्रॉब्लम ये हाइडल पावर के साथ ये है कि जब हम ये काम करते हैं, हाइडल पावर से इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करते हैं, तो लोकल कम्युनिटी को शिफ्ट करना पड़ता है, क्योंकि हम जब डैम बनाते हैं तो बहुत बड़ा इलाका पानी के नीचे डूब जाता है और इससे क्या होता है, इससे लोगों को परेशानी होती है और इसको सेटअप करना मुश्किल है। और इसके साथ ही ये जो कन्वेंशनल सोर्सेज है इसका रिवीजन हो गया। इसके बाद अब हम आगे क्या देखेंगे, आगे हम देखेंगे non conventional sources of energy. तो यहाँ पर non conventional sources of energy के बारे में मैंने क्या कहा, मैंने कहा कि ये जो non conventional sources of energy होते हैं ऐसे सोर्सेज हैं जिनके बारे में या तो हम बहुत लंबे समय से जान नहीं रहे हैं या फिर उनको लंबे समय से हम इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं। एग्जाम्पल क्या है, एग्जाम्पल है आपका सोलर, सोलर नॉन कन्वेंशनल है, विंड, विंड आपका नॉन कन्वेंशनल है, साथ में आपका biogas, biogas आपका नॉन कन्वेंशनल है। ये आपके कुछ एग्जाम्पल हैं। ये एक तरीके से ऐसे सोर्सेज हैं जिनके जरिए आज के पचास साल पहले, तीस साल पहले हम बहुत ज़्यादा इससे इलेक्ट्रिसिटी या फिर किसी भी तरीके से हम इसको इस्तेमाल नहीं करते थे। अब यहां पर आगे कहा जा रहा है the increasing use of fossil fuel is leading to its shortage. यहां पर हमने देखा कि जो फोसल फ्यूल है वो लिमिटेड अमाउंट में है और उसको बहुत ज्यादा इस्तेमाल करने की वजह से क्या है कि अगले पचास साठ सौ साल में क्या होगा, वो खत्म हो जाएगा। तो उसकी वजह से क्या है कि हमको क्या करना होगा कि दूसरे तरीके ऐसे ढूंढने होंगे, तलाशने होंगे जिससे कि हम अपनी एनर्जी की जरूरतों को पूरा कर सकें। तो यहां पर हमें क्या करना होगा, ऐसे तरीकों को ढूंढना होगा जो या तो आपका लिमिटेड ना हो, अच्छी मात्रा में, ऐसी मात्रा में हो, अनलिमिटेड मात्रा में हो, साथ में वो पॉल्यूशन कम से कम करे, क्योंकि पॉल्यूशन भी हमारे सामने बहुत बड़ा एक चैलेंज है, प्रॉब्लम है। तो यहां पर ये जो नॉन कन्वेंशनल सोर्सेज हैं ये बहुत काम में आते हैं, जैसे कि सोलर एनर्जी। सोलर एनर्जी ना ही पॉल्यूशन करता है, ना ही ये लिमिटेड है, कभी खत्म नहीं होगा। विंड एनर्जी ना ही पॉल्यूशन करता है, ना ही ये कभी खत्म होने वाला है। tidal energy भी ऐसा ही है कि ना कभी ये खत्म होगा, ना आपका ये एक तरीके किसी तरीके का पॉल्यूशन करता है। समझ गया? तो ये आपके हो गए non conventional sources of energy. आइए हम बारी बारी से सबको देख लेते हैं। यहाँ पर सोलर एनर्जी के बारे में सबसे पहले बात किया गया है कि सोलर एनर्जी क्या होता है। तो यहाँ पर होता है कि भाई सूर्य की जो गर्मी है और सूर्य का जो लाइट है उसको हम क्या कर सकते हैं, फील कर सकते हैं, और उसी चीज को हम क्या करते हैं, यूज करते हैं इलेक्ट्रिसिटी में कन्वर्ट करने के लिए। यानी सूर्य के लाइट को और उसके हीट को हम इलेक्ट्रिसिटी में कन्वर्ट कर देते हैं। तो ये आपका एक तरीके का सोलर एनर्जी हो गया। और यहां पर देखिए ये जो आपका यहां पर दिया गया है क्या है आपका नॉन कन्वेंशनल सोर्सेज के बारे में पूरे डिटेल में, एडवांटेज और डिसएडवांटेज, इसको लास्ट में हम देखेंगे, पहले हम खत्म कर लेते हैं।
तो देखिए यहां पर क्या होता है, यहां पर सोलर सेल्स का इस्तेमाल किया जाता है इलेक्ट्रिसिटी को जनरेट करने के लिए। सोलर सेल एक तरीके का क्या होता है, एक सेल होता है, एक पैटर्न होता है। इसमें क्या होगा, जब भी हीट पड़ेगा, जब भी सोलर हीट पड़ेगा या फिर सोलर लाइट पड़ेगा, सूर्य की रोशनी पड़ेगी, तो ये क्या करेगा, इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करेगा, लेकिन बहुत ही छोटा सा, बहुत ही छोटा सा, एक इलेक्ट्रॉन दो इलेक्ट्रॉन के बराबर। लेकिन हम क्या करते हैं, ऐसे हजारों लाखों सेल को जोड़ देते हैं और एक बहुत बड़ा सर्किट बनाते हैं, ऐसे पैनल्स बनाते हैं, सोलर पैनल्स बड़े बड़े बनाते हैं। तो यहां पर क्या होता है कि जहां पर एक इलेक्ट्रॉन का जनरेशन हो रहा है, एक इलेक्ट्रॉन के बराबर एनर्जी का, जब ऐसे हजारों लाखों की संख्या में हम सेल अटैच करके एक सोलर पैनल बना देते हैं, ये सोलर पैनल बहुत बड़ी अमाउंट में इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करता है, जैसे सौ वाट, दो सौ वाट, इस तरीके से अलग अलग पावर का सोलर पैनल आपको देखने को मिलता है। समझ गया। और यहां पर बात करें तो जो टेक्नोलॉजी है जो कि यूटिलाइज की जाती है सोलर एनर्जी को यूज करने में, इसकी वजह से बहुत ज़्यादा फायदा हुआ है बहुत सारे देशों को, खासकर वैसे देशों को जो कि ट्रॉपिकल रीजन में है, यानी जो आपके इक्वेटर के आसपास के जो देश है वहां पर आपको सूर्य क्योंकि बहुत ज़्यादा मिलता है, सूर्य की रोशनी बहुत ज़्यादा मिलती है, तो वहां पर इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन भी सोलर एनर्जी से बहुत ज़्यादा हो सकता है। समझ गए। सोलर एनर्जी को हम और भी तरीके से इस्तेमाल कर सकते हैं, जैसे सोलर हीटर उसका बना सकते हैं, सोलर कुकर बना सकते हैं, सोलर ड्रायर बना सकते हैं, जहां पर आप बहुत तरीके से इस्तेमाल कर सकते हैं सोलर एनर्जी का। मेनली यूज होता है इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन में। समझ गए। इसके बाद है विंड एनर्जी। विंड एनर्जी भी क्या है, एक तरीके से ऐसा सोर्स है जो कि कभी खत्म नहीं होने वाला है, एक तरीके से इनएग्जॉस्टिबल सोर्स ऑफ एनर्जी है। यहां पर विंड मिल्स का इस्तेमाल किया जाता है ताकि आप क्या करें, आप इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करें। लेकिन अगर हम देखें तो कई जगहों पर, वर्ल्ड के कई जगहों पर आज के सौ साल, दो सौ, पाँच सौ साल पहले वहां पर विंड मिल्स बनाए जाते थे और उनका इस्तेमाल किया जाता था ताकि ग्रेन्स को ग्राइंड किया जा सके, वाटर पंप के रूप में उनको इस्तेमाल किया जाता था और ये एक तरीके से काफी लंबे समय से यूज हो रहे थे। लेकिन आज के समय में जो विंड मिल्स हैं, जहां पर विंड मिल्स काफी हाई स्पीड में रोटेट कर सकते हैं, इसको हम इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करने के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर करते हैं। और जो विंड फार्म्स होते हैं ये एक तरीके से ऐसे इलाके होते हैं जहां पर बहुत बड़ी संख्या में ऐसे विंड मिल लगाए जाते हैं और ये मेनली आपको कोस्टल रीजन में या फिर माउंटेन रीजन में देखने को मिलता है, और जहां पर कि आपको हवा लगातार फ्लो कर रही है, विंड जहां पर लगातार फ्लो कर रहा है, और ये विंड मिल्स या फिर जो विंड फार्म्स है उन इलाकों में लगाए जाते हैं। विंड फार्म्स आपको जनरली जो देश हैं जैसे Netherland, Germany, Denmark, U K, U S A, Spain में यहाँ पर बहुत ज़्यादा विंड एनर्जी प्रोडक्शन होता है। इंडिया में अगर आप बात करें तो तमिलनाडु रीजन में या फिर गुजरात के रीजन में आपको विंड एनर्जी भी काफ़ी ज़्यादा प्रोड्यूस होता है। मेनली इसका रिक्वायरमेंट ये है कि ऐसा इलाका हो जहां पर आपका विंड एनर्जी विंड जो है वो लगातार और बहुत स्पीड में फ्लो करती रहे।
इसके बाद नेक्स्ट सोर्स क्या है, न्यूक्लियर पावर। न्यूक्लियर पावर क्या होता है आप जानते हैं, यानी न्यूक्लियर एनर्जी का हम इस्तेमाल करते हैं इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करने में। अब न्यूक्लियर पावर जनरेट कैसे होता है, बनता कैसे है, तो न्यूक्लियर पावर जो है वो आपको ऑब्टेन होता है एटम्स के न्यूक्लियाई से। एटम का जो न्यूक्लियाई होता है उससे जनरेट होता है। और यहां पर इससे और कोई भी एटम नहीं, ऐसा नहीं कि कोई भी आप आयरन का एटम ले लीजिए तो नहीं जनरेट होगा। यहाँ पर कुछ जो खास रेडियो एक्टिव एलिमेंट होते हैं जैसे कि यूरेनियम हो गया, थोरियम हो गया, इनका इस्तेमाल करके क्या किया जाता है, न्यूक्लियर पावर जनरेट किया जाता है। ये जो फ्यूल होते हैं आपके यूरेनियम और थोरियम को न्यूक्लियर पावर प्लांट में, यानी कि जहां पर न्यूक्लियर पावर बनता है वहां पर एज अ फ्यूल इस्तेमाल किया जाता है। जैसे पेट्रोल डीजल का इस्तेमाल करते हैं, बिल्कुल उसी तरीके से फ्यूल की तरह हम इस्तेमाल करते हैं किसका, यूरेनियम और थोरियम का। और ये जो फ्यूल होते हैं इनमें न्यूक्लियर फिजन कराया जाता है, न्यूक्लियर फिजन कराया जाता है, यानी कि एक एटम को कई टुकड़ों में तोड़ दिया जाता है और यहां पर इनसे पावर जनरेट या फिर पावर निकाला जाता है और इसके जरिए क्या किया जाता है, इलेक्ट्रिसिटी जनरेट किया जाता है। और वर्ल्ड में जो सबसे ज्यादा पावर जनरेशन होता है न्यूक्लियर पावर के जरिए वो आपका होता है यू एस ए और यूरोप में। इंडिया में राजस्थान, झारखंड में आपको यूरेनियम के डिपॉजिट पाए जाते हैं। थोरियम का भी डिपॉजिट काफी लार्ज क्वांटिटी में मौजूद है, कहां पर, मोनोजाइट सैंड में, केरल में। केरल में थोरियम काफी ज्यादा मात्रा में अवेलेबल है। और इंडिया में जो न्यूक्लियर पावर स्टेशंस हैं वो आपको कलपक्कम तमिलनाडु में, तारापुर महाराष्ट्र में, राणा प्रताप सागर कोटा राजस्थान में और नरोरा उत्तर प्रदेश में और कैगा कर्नाटक में। यहां पर आपको दिखाया गया है कि आपका न्यूक्लियर एनर्जी कैसे जनरेट होता है। इसको शॉर्ट में मैं समझा देता हूं। यहां पर न्यूक्लियर फ्यूल रखा गया, जो क्या होगा, एक तरीके से क्या करेगा, ये करेगा कि आपका यहां पर न्यूक्लियर रिएक्शन होगा। न्यूक्लियर रिएक्शन होगा तो ये गर्म होगा, हीट होगा, तो यहां पर हीट होगा तो यहां पर इसको, इससे वाटर को क्रॉस कराया जाएगा। वाटर को जब इससे क्रॉस कराया जाएगा तो वाटर क्या होगा, आपका हीट होगा और आपका हॉट वाटर में कन्वर्ट करेगा। हॉट वाटर में कन्वर्ट करेगा और इससे यहां क्या कराया जाएगा, एक तरीके से एक चैम्बर में से पास कराएगा कराया जाएगा, जिससे कि आपका एक दूसरा पाइप गुजारा जाएगा जिसमें कि स्टीम होता है। अब ये जो वाटर है ये स्टीम में कन्वर्ट हो गया, ये इस टरबाइन को यहां पर घुमाएगा और इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करेगा। यानी इसके दो पार्ट हो गए, दो पार्ट में ये काम करता है। पहला तो आपका क्या होगा, पहला हो गया यानी कि जो आपका जहां पर रेडियो एक्टिव मटेरियल होता है वहां पर जो वाटर होता है उसको गर्म करके उसको काफी हीट किया जाता है। उसके बाद नेक्स्ट क्या होता है, नेक्स्ट होता है कि हम यहां पर एक दूसरा चैम्बर इसी में अटैच कर देते हैं जिसमें कि स्टीम जनरेट किया जाता है और स्टीम की मदद से टरबाइन को जनरेट करके घुमा करके इलेक्ट्रिसिटी जनरेट की जाती है। समझ गए।
इसके बाद है नेक्स्ट हमारा जियोथर्मल एनर्जी। जियोथर्मल एनर्जी का सिंपल मतलब ये होता है कि वैसी हीट एनर्जी जो कि हमें अर्थ के अंदर से मिल रही है। यानी कि यहाँ पर बात की जा रही है कि अर्थ के अंदर, जैसा कि हम जानते हैं कि अर्थ के अंदर जो टेम्परेचर है वो काफ़ी हाई होता है, तो उस हाई टेम्परेचर का इस्तेमाल करके क्या किया जाता है, इलेक्ट्रिसिटी को जनरेट किया जाता है। और यहाँ पर अर्थ के इंटीरियर में जैसे जैसे हम जाएंगे वैसे वैसे टेम्परेचर इंक्रीज होता है, तो इसलिए क्या किया जाता है कि यहाँ पर इस एनर्जी का इस्तेमाल किया जाता है इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करने में। कई बार क्या होता है कि अर्थ के सरफेस पर भी ये आपको हीट एनर्जी आपको देखने को मिलता है और इसको हम हॉट स्प्रिंग कहते हैं। यानी कि यहाँ पर अगर आप देखिएगा अर्थ के अंदर टेम्परेचर काफ़ी ज़्यादा है, टेम्परेचर ज़्यादा है, लेकिन यहाँ पर लीक हो गया, लीकेज। यहाँ पर लीकेज से क्या हुआ कि जो वाटर है वो बाहर आ गया स्टीम के रूप में, और यहाँ पर पूरा स्टीम का फवारा, जैसे आपको नल चलता है बिल्कुल उसी तरीके से आपको स्टीम निकलते हुए दिखेगा। आपको किस चीज़ में, जियोथर्मल एनर्जी में। इसको हॉट स्प्रिंग कहते हैं, हॉट स्प्रिंग। तो यहां पर इस हीट एनर्जी को इस्तेमाल किया जाता है इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करने में, समझ गए। अब यहां पर किया क्या जाता है, यहां पर किया यह जाता है कि जहां पर हॉट स्प्रिंग है या फिर जहां पर पॉसिबल है कि हम आसानी से जियोथर्मल एनर्जी का इस्तेमाल कर सकते हैं, वहां पर ऐसा सिस्टम बैठाया जाएगा। यहां पर दो पाइप्स डाले जाएंगे, एक पाइप से वाटर को डाला जाएगा अंदर, उससे क्या होगा, वाटर अंदर जाएगा, गर्मी बहुत ज्यादा है, वाटर हीट होगा, स्टीम में कन्वर्ट होगा। दूसरे पाइप में वो स्टीम के रूप में ऊपर आ जाएगा, और जब स्टीम के रूप में वो वापस आएगा तो वो क्या करेगा, इस टरबाइन को घुमाएगा, टरबाइन को घुमाएगा तो क्या होगा, इलेक्ट्रिसिटी जनरेट होगा। तो इस तरीके से हम क्या करते हैं, इस्तेमाल करते हैं आपको जियोथर्मल एनर्जी को जनरेट करने में इलेक्ट्रिसिटी। इसके बाद यहाँ पर बात करें तो यू एस ए जो है वहाँ पर वर्ल्ड का लार्जेस्ट जियोथर्मल पावर प्लांट मौजूद है। इसके बाद न्यूजीलैंड, आइसलैंड, फिलीपींस और सेंट्रल अमेरिका में भी ये भी मौजूद है। इंडिया में अगर बात करें तो जियोथर्मल प्लांट्स आपको मणिकर्णर में है हिमाचल प्रदेश में, और साथ में पुगा वैली लद्दाख में मौजूद है। इसके बाद है नेक्स्ट हमारा tidal energy. Tidal energy क्या होता है, जो हमारा जो समुद्र होता है, समुद्र के किनारे पर जो टाइड्स आते हैं उसका इस्तेमाल करके टाइडल एनर्जी के जरिए हम इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करते हैं। यहां पर समझ गए, टाइड की मदद से जो इलेक्ट्रिसिटी जनरेट होगा उसको tidal energy कहा जाएगा। अब यहां पर क्या किया जाता है कि जो समुद्र के आसपास के जो नैरो ओपनिंग वाले रीजन होते हैं, नैरो ओपनिंग कहने का मतलब क्या है कि जैसे देखिए यहां पर यह पूरा समुद्र है, यानी कि ये ओशियन है और यहां पर लैंड है, यानी यहां पर जमीन है, यहां पर ओशियन है। यहां पर क्या हुआ, यहां पर कुछ सालों बाद ये एक तरीके से ऐसी स्थिति बन गई, यानी कि ये पूरा जमीन का हिस्सा हो गया और ये क्या हो गया, पानी हो गया यहां पर।
यहां पर देखिए ये जो पूरा रीजन है ये क्या हो गया, ये पानी हो गया। और ये जो नैरो ओपनिंग हुआ, यानी ये जो पतला सा ओपनिंग है यहां पर, यहां पर हम डैम बना देंगे। ये शायद आपको छोटा सा दिख रहा होगा, इसको मैं थोड़ा सा बड़ा कर देता हूं, इसको थोड़ा सा बड़ा बनाते हैं तब आपको सही समझ में आएगा। ये आपको आपको क्या हो गया, ये आपको हो गया ओशियन, ये ओशियन है, ये लैंड है, यहां पर ये लैंड का टुकड़ा है, ये पूरा लैंड है, और ये क्या है, ओशियन है। ये आपका ओशियन से जुड़ा हुआ है, ये पूरा ओशियन से जुड़ा हुआ है। अब आप यहां पर देख सकते हैं एक पतला सा ओपनिंग है, यहां पर पतला सा ओपनिंग है, यहां पर हम डैम बना देंगे और इस डैम का इस्तेमाल करेंगे किस चीज में, इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करने में। कैसे, यहां पर क्या होगा, जब भी आएगा टाइड, बहुत ही हाई टाइड आएगा, तो क्या करेंगे हम, इस वाटर को अंदर आने देंगे। वाटर अंदर आ जाएगा तो क्या होगा, पूरा वाटर अंदर की ओर भर जाएगा। अब जब अंदर वाटर भर जाएगा पूरा, हम गेट को बंद कर देंगे। जब टाइड नीचे चला जाएगा समुद्र का, तो फिर हम वाटर को छोड़ेंगे धीरे धीरे और क्या करेंगे, इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करेंगे। समझ गए? यही चीज यहां पर समझाया गया कि जब हाई टाइड आता है, यानी कि जब वाटर का सी का वाटर लेवल ऊपर चला जाता है, हाई टाइड क्या होता है, आप अगर चाहें तो टाइड इंटरनेट पर सर्च कीजिए, high tide and low tide, आपको समझ में आएगा। तो यहां पर हाई टाइड में क्या होता है, समुद्र का वाटर लेवल जो है वो इंक्रीज कर जाता है। तो हाई टाइड जब आएगा तो यहां पर वाटर को स्टोर कर लिया जाएगा, इस वाटर को स्टोर करके रख लिया जाएगा। और जब लो टाइड आ जाएगा, समुद्र के वाटर का लेवल नीचे चला जाएगा, तो उस वाटर को छोड़कर क्या किया जाएगा, इलेक्ट्रिसिटी जनरेट किया जाएगा। एग्जाम्पल के तौर पर आपको अगर रशिया जो है, फ्रांस है या फिर गल्फ ऑफ कच्छ है, यहाँ पर बहुत सारे बहुत बड़े बड़े आपको टाइडल मिल फार्म्स देखने को मिलते हैं। इसके बाद है हमारा biogas. biogas क्या है, एक तरीके से ऐसा गैस है जो कि आपको ओरिजिनेट किस चीज से होता है, ऑर्गेनिक वेस्ट से होता है। यानी जो आपके प्लांट, डेड प्लांट और एनिमल मटेरियल्स जो हैं, वेस्ट मटेरियल, उनसे क्या होता है, जब हम गैस बनाते हैं उससे, तो वो हमारा biogas होता है। समझ गए? जो ऑर्गेनिक वेस्ट होता है उसको डिकम्पोज कर देता है कौन, बैक्टीरिया, और यहां पर biogas जनरेट करता है। और biogas जनरली होता क्या है, इसमें आपका मीथेन और कार्बन डाइऑक्साइड मिक्स होते हैं। biogas जो है वो बहुत ही अच्छा फ्यूल है कुकिंग के लिए, लाइटनिंग के लिए, और बड़ी मात्रा में एक तरीके से हम इसको प्रोड्यूस कर सकते हैं। और इसके साथ ही ऑर्गेनिक मैन्योर भी काफ़ी हमें इससे प्राप्त होता है। biogas एक तरीके से आपका नेचुरल गैस जैसा ही है, थोड़ा सा डिफरेंस है। अब देखिए यहाँ पर बात करें तो जो biogas है वो हमारे लिए बहुत ही फायदेमंद है, क्योंकि उसको हम चाहें तो अपने घर के आसपास भी जनरेट कर सकते हैं। आगे बात करें तो आगे कहा जा रहा है कि energy is everywhere but we can see that harnessing this energy is both difficult as well as costly. यानी हमारे आसपास हर जगह एनर्जी मौजूद है, लेकिन उस एनर्जी को प्राप्त करना, उस एनर्जी को यूटिलाइज करना एक तो हमारे लिए बहुत ही मुश्किल है, दूसरा हमारे लिए बहुत ही कॉस्टली है। और हम सभी को एक तरीके से एक तरीके से क्या करना होगा, एनर्जी को बचाना होगा, एनर्जी को वेस्ट नहीं करना होगा, ताकि एनर्जी की ज़रूरत को सही मात्रा में सही तरीके से पूरा किया जा सके।
और इस वजह से एनर्जी अगर हम बचा रहे हैं तो हम क्या कर रहे हैं, एनर्जी को जनरेट कर रहे हैं। क्योंकि अगर मान लीजिए हम सौ वाट अगर खर्च कर रहे हैं तो सरकार को सौ वाट प्रोड्यूस करना होगा। अगर हम बीस वाट खर्च करेंगे तो सरकार या फिर जो पूरा पावर प्रोडक्शन है उसकी जरूरत कितनी हो जाएगी, बीस वाट हो जाएगी। यानी अगर आप पावर इस्तेमाल अपना घटा रहे हैं तो वहां पर आप क्या कर रहे हैं, कम कोयला जला रहे हैं, आप वहां पर कम पेट्रोल जला रहे हैं, आप वहां पर कम फॉसिल फ्यूल जला रहे हैं। तो इसलिए कम से कम आप क्या कीजिए, इलेक्ट्रिसिटी का इस्तेमाल कीजिए और यहां पर फ्यूचर को अपने बचाइए, क्योंकि अभी बहुत बड़ी मात्रा में जो हमारा इलेक्ट्रिसिटी है वो कोयले से और दूसरे फॉसिल फ्यूल से जनरेट होता है। यहाँ पर ये जो चैप्टर है ये खत्म हो गया। इसके बाद इसके क्वेश्चन आंसर हैं, उसको चाहे तो हम अलग से एक वीडियो डाल देंगे, आप लोग कमेंट करके बता दीजिएगा इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में। और हमारे इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, कमेंट कर दीजिए, शेयर कर दीजिए ताकि और भी लोग पढ़ सकें। Good bye.